Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के इस अमेजिंग से session में। हम कर रहे हैं CA Intermediate May 23 का fast track course on taxation और आज इसका ट्वेल्थ लेक्चर है। हम लोगों ने कल से इनकम फ्रॉम सैलरी स्टार्ट किया था और आज उसका सेकंड लेक्चर होने वाला है। मेरे बारे में कोई इंफॉर्मेशन थोड़ी बहुत आप यहां पर पढ़ सकते हैं। जितने भी स्टूडेंट्स यहां पर नए हैं, दिस इज माय शेड्यूल। रोज रात को नौ बजे आप लोगों की यहां पर क्लास चलती है fast track taxation for CA Intermediate May 23। Unacademy plus के वार्म अप बैच में मैं जीएसटी की डिटेल्ड क्लासेस ले रहा हूं जो मई 23 नवंबर 23 दोनों के लिए रेलेवेंट है। तो आप लोग मे, मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है कि आप लोग उन क्लासेस को जरूर अटेंड करें। उसके लिए आपको अनअकैडमी प्लस का Subscription लेना होगा, लेकिन Subscription कैसे लेना है वो मैं आप लोगों को इस वीडियो के एंड में बताऊंगा, राइट। मई 23 वाले स्टूडेंट्स के लिए मैंने एक Strategy Session लिया था जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो if you are even a little bit even a little bit confuse के दोनों ग्रुप देना चाहिए, सिंगल ग्रुप देना चाहिए, क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए वगैरह वगैरह, कैसे पढ़ाई करनी चाहिए, कैसे रिवाइज करना चाहिए, रिविजन कैसे होना चाहिए इन फास्ट ट्रैक के साथ साथ सारी चीजें, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर वो Strategy Session देख सकते हो। जितनी भी फास्ट ट्रैक की क्लासेस हैं उसकी पूरी मैंने एक प्रॉपर Playlist बना रखी है जिसमें आपको सारे के सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे शुरुआत से लेकर अभी तक हमारे जितने भी हुए हैं, तो वो Playlist का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो भी यहां पर मैं नोट्स यूज करता हूं वो नोट्स की पीडीएफ कॉपी भी आपको यहां पर नोट्स में डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, वहां से आपको नोट्स भी मिल जाएंगे। नोट्स वाले लिंक में आपको शेड्यूल की भी एक एक्सेल स्प्रेडशीट दिखाई देगी जहां पर आप आगे का भी शेड्यूल देख सकते हो, जो भी हमारा टेंटेटिव शेड्यूल है कि किस किस दिन कौन कौन सा चैप्टर शुरू होगा और कब कब कौन कौन सा चैप्टर खत्म होगा, राइट। शुरू करते हैं हमारा income from salaries. काफी आगे तक हम लोग चल गए थे, आ, हम लोगों ने अलाउंसेस पूरे के पूरे खत्म कर लिए थे कल रिवाइज करके, और मेरे ख्याल से बहुत ही डिटेल्ड रिवीजन हुआ था, ऐसा बिल्कुल लगा नहीं कि भाग रहे हैं या कुछ भी है। तो हमारा ये अलाउंसेस खत्म हो गए थे। हाउस रेंट अलाउंस हम लोगों ने किया था कल, एक बड़ा सा क्वेश्चन ये वाला किया था, और उसके बाद होली एग्जेम्प्ट अलाउंसेस में मैंने आपसे कहा था कि बस आप एक बार उसको याद करके रख सकते हो जिससे अगर कभी थियोरेटिकल क्वेश्चन आ गया तो आप उसको अटेम्प्ट कर पाओ, राइट। अब हम लोग आ जाते हैं टैक्सेबिलिटी ऑफ परक्विजिट्स पर। अभी परक्विजिट का मतलब क्या होता है, ठीक है, देखो परक्विजिट कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट होता है जो कि एम्प्लॉयर देता है अपने एम्प्लॉय को, राइट। तो सर वही चीज तो अलाउंस भी होता है। तो how are allowances different from perquisites? तो मैं आपको बताता हूं। अगर एम्प्लॉयर मुझे मोबाइल बिल के लिए हर महीने फिक्स्ड अमाउंट दे रहा है एक हजार रुपए, तो इसको बोलेंगे कि इसने टेलीफोन अलाउंस दिया, ठीक है। अगर मेरा एम्प्लॉयर मुझे मोबाइल बिल के लिए हजार रुपए एक फिक्स्ड अमाउंट दे रहा है हजार रुपए पर मंथ का, तो इसको हम लोग बोलेंगे कि मेरे एम्प्लॉयर ने मुझे हाउ मेरे को टेलीफोन अलाउंस दिया। लेकिन अगर मेरा एम्प्लॉयर मुझसे कहता है कि हर महीने जो भी तुम्हारा मोबाइल बिल आए उसको यहां पर जमा करवा देना और जितना भी पैसा उसका रीइंबर्समेंट ले लेना, तो इसको बोलते हैं परक्विजिट। इसको क्या बोलते हैं? Perquisite. The only difference between allowance and a perquisite is कि परक्विजिट में आपको जो बेनिफिट है हो सकता है मॉनेटरी हो, हो सकता है नॉन मॉनेटरी हो, राइट? लेकिन जो बेनिफिट है वो ओनली टू द एक्सटेंट जितना आप उसका फायदा उठा पाओ, जितना आप उसका फायदा उठा पाओ। तो मैंने अपना मोबाइल बिल ऑफिस में जमा किया और ऑफिस से मेरे को अगर उसका रीइंबर्समेंट मिल रहा है तो इसको हम लोग बोलते हैं perquisite, right? Medical allowance, medical allowance हर महीने आपको एक फिक्स्ड हजार रुपया या दो हजार रुपया दे दिया कि कभी अगर बीमार पड़ गए या दवाइयों की जरूरत हुई तो फिर ये आपको पैसा अलग से दिया हुआ है। परक्विजिट क्या हुआ, मेडिकल परक्विजिट क्या हुआ, बीमार पड़े, हॉस्पिटल गए, इलाज करवाया, इलाज का पूरा का पूरा बिल ऑफिस में लाकर थमा दिया और ऑफिस वालों ने उसका रीइंबर्समेंट कर दिया। This is known as perquisite, right? अब सुनना मेरी बात ध्यान से, यहां पर एक और प्रॉब्लम आएगी। प्रॉब्लम क्या आएगी, यहां पर एक और चीज को ध्यान देने वाली बात है। कल जब हम लोग अलाउंस पढ़ रहे थे तो अलाउंसेस में हम लोगों का जो सोचने का नजरिया था वो ये था कि पूरा का पूरा अलाउंस जो है वो least of the following is exempt, या कितना पोर्शन उसमें से एग्जेम्प्ट होगा, ठीक है। कल अलाउंसेस में जब हम लोगों ने बात की तो हम लोगों ने यही बात की कि अलाउंसेस क्या पूरी तरह से एग्जेम्प्ट है। तो हमारा जो एम था वो ना एग्जेम्पशन की तरफ था कि इस अलाउंस का कितना पोर्शन एग्जेम्प्ट होगा। तो हम लोगों ने देखा था या तो फुली टैक्सेबल अलाउंसेस होंगे या तो पार्टली टैक्सेबल अलाउंसेस होंगे। अब पार्टली टैक्सेबल में भी वो होंगे जो exempt to the extent of expenditure है और वो होंगे जो exempt to the extent mention in law है। तो वहां पर बात थी कि इतना एग्जेम्प्ट, इतना एग्जेम्प्ट, इतना एग्जेम्प्ट, इतना एग्जेम्प्ट, पर मंथ पर चाइल्ड के लिए सौ रुपए एजुकेशन के लिए एग्जेम्प्ट, हॉस्टल के लिए तीन सौ रुपए एग्जेम्प्ट, ठीक है। उसके बाद हम लोग आ गए थे to the extent mention in law पर, तो जैसे हाँ तो to the extent mention in law पर वाला ही बताया मैंने कि कितना कितना एग्जेम्प्ट है ये, राइट। लेकिन जब हम परक्विजिट्स में बात करेंगे तो हमारा जो सोचने का तरीका होगा, जो बात करने का टोनालिटी होगी, वो ये होगी कि इसमें से कितना कितना टैक्सेबल है, ठीक है। अलाउंसेस हो चाहे परक्विजिट्स हो, आपकी सैलरी का फॉर्म पार्ट करते हैं और टैक्सेबल तो होते ही होते हैं, राइट। बट अलाउंसेस जब हम पढ़ रहे थे, अलाउंसेस जब हम समझ रहे थे, तो हमारी टोन जो थी, हमारा जो सोच थी, वो ये थी कि इसमें से कितना कितना पोर्शन एग्जेम्प्ट होगा। लेकिन परक्विजिट्स में जब हम बात करेंगे तो हमारी जो टोन होगी, हमारी जो सोच होगी, वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से होगी कि इसमें कितना कितना पोर्शन टैक्सेबल होगा, राइट। आओ देखते हैं। तो the, the term perquisites means any kind, any extra benefit. अरे कहां गया, हाँ ये देखो। So the term perquisites means any extra benefit granted to the employee in addition to his salary. It may be given in cash or kind. चाहे वो कैश में हो चाहे वो काइंड में हो, परक्विजिट तो परक्विजिट है। आओ देखो, तीन टाइप की परक्विजिट्स होती हैं। Perquisites taxable in case of all employees, किसी भी टाइप के एम्प्लॉय को मिले तो ये परक्विजिट टैक्सेबल होगी।
Tax free perquisites in case of all employees, कि कुछ परक्विजिट्स ऐसी होती हैं जिनमें बिल्कुल भी टैक्स नहीं लगेगा, और दूसरा perquisites taxable only in the hands of specified employees. तो कुछ स्पेसिफाइड एम्प्लॉइज होते हैं, उनके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे कि ये ये परक्विजिट सिर्फ स्पेसिफाइड एम्प्लॉइज को दी जाएंगी तभी टैक्सेबल होंगी, अदरवाइज ये टैक्सेबल नहीं होंगी। ठीक है, अदरवाइज ये टैक्सेबल नहीं होंगी। सबसे पहली परक्विजिट जिसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो है रेंट फ्री अकोमोडेशन। वो है रेंट फ्री अकोमोडेशन। अब सुनना मेरी बात ध्यान से। <clears throat> कल ही हम लोगों ने लास्ट में हाउस रेंट अलाउंस किया था। Again the difference between house rent allowance and rent free accommodation. House rent allowance में क्या हुआ, हर महीने आपको एक फिक्स्ड अमाउंट दिया गया कि यार तू किराए पर रहता होगा, <clears throat> किराए का खर्चा तेरा अननेसेसरली जाता होगा, ये ले मेरी तरफ से कुछ पैसा ले, अपना किराया पे कर दियो। परक्विजिट क्या हुआ कि अरे यार तू तो यहां पर आया है, तू रहेगा कहां, मेरे पास मकान पड़ा हुआ है, आजा उसी मकान में रहे, मेरे सारे के सारे इंप्लॉइज उसी मकान में रहते हैं, एक बिल्डिंग मैंने ली हुई है उसमें अलग अलग फ्लैट्स हैं, तू जा उस वाले फ्लैट में रह ले। ये हो गई रेंट फ्री अकोमोडेशन। ठीक है, तो अब दो तरीके, या तो हाउस रेंट अलाउंस कि एम्प्लॉयर ने आपको पैसा दे दिया, अपना मकान खुद ढूंढो, खुद किराए पर रहो और ये हम अफोर्ड कर सकते हैं, ये हमने तुमको दे दिया। दूसरा तरीका क्या हो गया कि कंपनी ने अपने सर्विस अपार्टमेंट्स बना रखे हैं और वहां पर जो कंपनी के एम्प्लॉइज हैं उनको वो ठहरा देती है, तो ये हो गया रेंट फ्री अकोमोडेशन। ठीक है, rent free accommodation is a perquisite, house rent allowance is a is an allowance. तो अभी आपको समझ में आ जाएगा क्वेश्चन पढ़ के कि कहां पर रेंट फ्री अकोमोडेशन है और कहां पर हाउस रेंट अलाउंस है, राइट। आगे देखो, Accommodation includes a house, flat, farmhouse or part thereof, or accommodation in a hotel, motel, service apartment, guest house, caravan, mobile home, ship or other floating structure. Value of a rent-free accommodation for taxation purposes calculated as given in the following table. अब देखो यहां पर तगड़ा है, राइट। अब रेंट फ्री अकोमोडेशन अगर है तो दो तरीकों से वो रेंट फ्री अकोमोडेशन दी जा सकती है। ठीक है, एम्प्लॉयर के पास बिल्डिंग है, बिल्डिंग में खाली फ्लैट्स पड़े हुए हैं, सिर्फ फ्लैट्स है, ओनली द बिल्डिंग, तो उसको बोलते हैं अनफर्निश्ड अकोमोडेशन। ठीक है, क्या बोलते हैं उसको? अनफर्निश्ड अकोमोडेशन, जहां पर सिर्फ फ्लैट है, वहां पर कोई फर्नीचर नहीं है, टीवी नहीं है, बेड नहीं है, सोफा नहीं है, कुछ नहीं है, राइट। तो ये हो गया अनफर्निश्ड अकोमोडेशन। तो या तो एम्प्लॉयर ने सिर्फ आपको अनफर्निश्ड अकोमोडेशन दी तो उसकी टैक्सेबिलिटी अलग तरीके से कैलकुलेट होगी, या फिर एम्प्लॉयर ने आपको फर्निश्ड अकोमोडेशन दे दी जहां पर आपको फ्लैट के साथ साथ वहां पर तो सोफा, एसी, टीवी, फ्रिज वगैरह ये सारी चीजें भी है, राइट। तो अब देखो दो तरीकों से यहां पर हम लोग देखेंगे, अनफर्निश्ड अकोमोडेशन के केस में कैसे कैलकुलेशन होगा और फर्निश्ड अकोमोडेशन के केस में कैसे कैलकुलेशन होगा। फर्निश्ड अकोमोडेशन में भी दो चीजें आती हैं, एक या तो जो भी वहां पर फर्नीचर पड़ा हुआ है, फर्नीचर मतलब सब कुछ आ जाता है, एसी, टीवी, फ्रिज वगैरह भी फर्नीचर में आ जाता है। तो या तो वहां पर जो फर्नीचर पड़ा हुआ है वो एम्प्लॉयर का खुद का ओन्ड है, या एम्प्लॉयर ने खुद उसको कहीं पर किराए, कहीं से किराए पर लिया है और आपके लिए अवेलेबल करवाया है। तो इन दोनों केसेस में हम लोग देखते हैं। तो आ जाओ, मेनली तीन कैटेगरीज में हम यहां पर बांटेंगे, एक, दो और ये तीन।
ठीक है, तीन कैटेगरीज में हम इसके डिस्कशन को करके चलेंगे। सबसे पहली कैटेगरी होगी हमारी provided by government to employees holding office या पोस्ट इन गवर्नमेंट अफेयर्स। तो अगर सरकार आपको प्रोवाइड करवा रही है rent free accommodation, rent free accommodation अगर सरकार आपको प्रोवाइड करवा रही है और आप हो कौन, आप गवर्नमेंट अफेयर्स में ही कोई एक ऑफिस या पोस्ट होल्ड करते हो, तो अगर अनफर्निश्ड अकोमोडेशन है तो फिर टैक्सेबिलिटी कितनी आएगी, लाइसेंस फी जो कि सरकार खुद बताती है minus the actual rent paid, minus the actual rent paid. Minus the actual rent paid का क्या मतलब है कि सरकार ने आपसे कहा कि ये रही तुम्हारी अकोमोडेशन, इसमें आकर रहने लग जाओ, ठीक है, और हम तुमसे बस थोड़ा थोड़ा चार्ज करेंगे रेंट, हम तुमसे थोड़ा सा रेंट चार्ज करेंगे, राइट। तो अब एम्प्लॉय, जो भी एम्प्लॉय है, सपोज मैं एम्प्लॉय हूं, मैं उस मकान में रह रहा हूं, ठीक है, तो मैं उस मकान में अगर रह रहा हूं और अनफर्निश्ड अकोमोडेशन का जो भी लाइसेंस फी सरकार ने डिसाइड की हुई है, पूरी की पूरी लाइसेंस फी पर मैं ही टैक्स भी पे करूं। देखो रेंट फ्री अकोमोडेशन मुझे मिली है, टैक्सेबल तो है ही है, right, because any perquisite, any allowance is always taxable unless mentioned otherwise कि हाँ इतना इतना एग्जेम्प्ट होगा। तो ये जो रेंट फ्री अकोमोडेशन है टैक्सेबल तो होगी, टैक्स वाला पोर्शन कितना होगा, जितना लाइसेंस फी डिटरमिन्ड होगा, लेकिन उस पर लाइसेंस फी पर मैं पूरा टैक्स भी पे करूं और मैं अपने एम्प्लॉयर को थोड़ा सा रेंट भी पे कर दूं, तो क्या मतलब होगा इसका? तो लाइसेंस फी में से जो रेंट मैं पे करता हूं, मतलब जो रेंट एम्प्लॉयर रिकवर कर लेता है उसको माइनस कर दिया जाता है और वो अनफर्निश्ड अकोमोडेशन का टैक्सेबल वैल्यू निकल कर आती है। अगर मैं गवर्नमेंट, अगर ये अनफर्निश्ड अकोमोडेशन गवर्नमेंट ने प्रोवाइड किया किसी ऐसे बंदे को जो गवर्नमेंट में कोई ऑफिस या पोस्ट होल्ड करता है। ये बात हुई अनफर्निश्ड अकोमोडेशन के बारे में। अब अगर फर्निश्ड अकोमोडेशन है तो फिर क्या हुआ, अनफर्निश्ड वाले में आप ऐड करोगे value as per column 3, unfurnished वाली वैल्यू तो रहेगी ही रहेगी, प्लस फर्नीचर की कॉस्ट। एकदम सिंपल है। फर्निश्ड अकोमोडेशन का टैक्सेबल वैल्यू क्या आएगी, value of unfurnished accommodation plus the value of furniture, right. अब वैल्यू ऑफ फर्नीचर कैसे आएगी, इसमें देखो, अगर फर्नीचर एम्प्लॉयर ने खुद ओन किया हुआ है तो 10% of the cost of furniture will be the value of furniture that will be taxable in your hands. लेकिन अगर एम्प्लॉयर ने फर्नीचर खुद रेंट किया हुआ है तो जितना भी एम्प्लॉयर आपका उस फर्नीचर के लिए हायर चार्जेस पे करता है वो आपके लिए टैक्सेबल वैल्यू होगी। सिंपल है, वेरी सिंपल है, ठीक है। देखो बहुत ही सिंपल है। अनफर्निश्ड अकोमोडेशन की वैल्यू आपकी यहां पर से आएगी, राइट। फर्नीचर, फर्निश्ड अकोमोडेशन के लिए आपको फर्नीचर की वैल्यू ऐड करनी होगी। फर्नीचर अगर एम्प्लॉयर का खुद का है तो 10% ऑफ द कॉस्ट ऐड करोगे। फर्नीचर अगर एम्प्लॉयर ने कहीं से किराए पर लिया हुआ है तो जितना भी किराया एम्प्लॉयर पे करता है उसको आप ऐड करोगे। It's as simple as that, right. अच्छा, गवर्नमेंट को छोड़ के अगर कोई अदर एम्प्लॉयर प्रोवाइड करता है तो अनफर्निश्ड अकोमोडेशन में क्या होगा? पहली बात, अगर कोई अदर एम्प्लॉयर प्रोवाइड करता है, अब इसमें भी दो पार्ट्स हम लोग देखेंगे कि क्या अकोमोडेशन का ओनर खुद एम्प्लॉयर है या अकोमोडेशन लीज या रेंट पर ली हुई है, ठीक है। जो एम्प्लॉयर है वो उसकी खुद की अकोमोडेशन है या वो अकोमोडेशन एम्प्लॉयर ने भी लीज या रेंट पर ली हुई है। अभी इसको देख लो, अभी जब हम लोग क्वेश्चंस करेंगे तो समझ में आएगा। जैसे कल हम लोगों ने किया था ना हाउस रेंट अलाउंस के इतना सारा, राइट, और उससे पहले जितनी भी चीजें थी सारी धीरे धीरे समझ में आने लग जाएंगी। तो इसी तरह से अभी इसको आराम से देख लो, क्वेश्चंस के थ्रू मैं आपको समझाऊंगा, ध्यान से सुनते रहना मेरी बात। तो देखो, अगर एम्प्लॉयर ही इस अकोमोडेशन का ओनर है तो फिर अनफर्निश्ड अकोमोडेशन का कितना वैल्यू टैक्सेबल होगा वो डिपेंड करेगा कि उस एरिया की पॉपुलेशन कितनी है, राइट। अगर पॉपुलेशन 10 लाख या 10 लाख से कम है तो 7% ऑफ द सैलरी, अगर पॉपुलेशन 10 लाख से ज्यादा है लेकिन 25 लाख या उससे कम है तो 10% ऑफ द सैलरी, अगर पॉपुलेशन 25 लाख से ज्यादा है तो 25% ऑफ द सैलरी। ये अनफर्निश्ड अकोमोडेशन की बात है। एंड ऑफ कोर्स बाकी ये फर्निश्ड अकोमोडेशन में इट्स एग्जैक्टली द सेम। अगर furniture owned by the employer है तो 10% ऑफ द कॉस्ट आप ऐड कर दोगे, नहीं तो हायर चार्जेस ऑफ फर्नीचर आप ऐड कर दोगे। ये तो बात हुई कि अगर किसी और एम्प्लॉयर ने आपको रेंट फ्री अकोमोडेशन प्रोवाइड किया और वो अकोमोडेशन एम्प्लॉयर ने ही ओन की हुई है, राइट। अब बात करते हैं अगर वो एम्प्लॉयर, अगर वो अकोमोडेशन एम्प्लॉयर ने खुद ही रेंट पर ली हुई है तो फिर क्या होगा? Lower of actual rent paid by the employer या 15% of the salary. Lower of actual rent paid by the employer या 15% ऑफ द सैलरी, ठीक है। तो अगर एम्प्लॉयर ने खुद वो अकोमोडेशन रेंट पर ली हुई है तो आपके हाथ में टैक्सेबिलिटी कितनी आएगी? जितना रेंट एम्प्लॉयर पे कर रहा है या तो वो, या तो आपकी सैलरी का 15% व्हिचएवर इज लोअर, उतने ही आपके हाथ में टैक्सेबिलिटी आएगी, ठीक है। और फर्नीचर के लिए वही अगेन, अगर फर्नीचर एम्प्लॉयर का खुद का ओन्ड है तो 10% of the cost of furniture add कर दो, नहीं तो higher charge of the furniture add कर दो। और तीसरा कैटेगरी आ जाता है, तीसरी कैटेगरी आती है accommodation provided in hotel, right. अगर एम्प्लॉयर ने आपको बुलाया और होटल में रुकवाया तो फिर क्या होगा? अब इसमें अनफर्निश्ड अकोमोडेशन तो पॉसिबल ही नहीं है। क्या आपने आज तक कभी कहीं कोई ऐसा होटल देखा है जहां पर आप होटल में जाते हो, होटल वाले से कहते हो कि मेरे को कमरा बुक करना है, होटल वाला कहता है हाँ ठीक है पलंग अपना लेके आओ? नहीं ना, होटल में जब आप जाते हो तो होटल तो हमेशा ही फर्निश्ड होते हैं, तो यहां पर अनफर्निश्ड अकोमोडेशन वाला तो पंगा ही नहीं होता है। तो फर्निश्ड में lower of actual charges paid या पेबल टू द होटल या 24% of the salary, whichever is lower, whichever is lower. ठीक है सर। तो आई होप यहां तक की बात आप सब लोगों को क्लियरली समझ में आ चुकी है। पहला क्या था? Rent free, rent free accommodation. अब रेंट फ्री अकोमोडेशन में तीन चीजें देखते हैं। अगर सरकार आपको दे रही है, क्यों? क्योंकि आप सरकारी किसी, अ, ऑफिस या पोस्ट को होल्ड करते हो, तो फिर licence fee will be the taxable value of unfurnished accommodation. लेकिन अगर आपसे कोई रेंट रिकवर किया हुआ है तो वो रेंट माइनस हो जाएगा।
फर्निश्ड अकोमोडेशन में अनफर्निश्ड अकोमोडेशन की वैल्यू में आपको फर्नीचर की कॉस्ट ऐड करनी होती है। अगर फर्नीचर एम्प्लॉयर के द्वारा ओन्ड है तो 10% of the cost of furniture add कर दो। अगर फर्नीचर एम्प्लॉयर ने खुद ही किराए पर लिया हुआ है तो actual charges paid by the employer आप उसको ऐड करोगे। उसके बाद गवर्नमेंट के अलावा अगर, अगर कोई अदर एम्प्लॉयर प्रोवाइड करता है आपको तो फिर रे-, अ, दो चीजें दे-, हो सकती हैं उसमें कि क्या वो अकोमोडेशन एम्प्लॉयर की खुद की ओन्ड है या वो अकोमोडेशन एम्प्लॉयर ने कहीं से किराए पर ली हुई है, राइट। अगर वो खुद की ओन्ड है तो फिर अनफर्निश्ड, अ, फ्लैट की जो भी वैल्यू होगी वो डिपेंड करेगी कि उस शहर की पॉपुलेशन कितनी है। अगर पॉपुलेशन 10 लाख से कम है तो 7.5% द, अ, सैलरी, 10 लाख या उससे कम है 7.5% ऑफ द सैलरी। अगर पॉपुलेशन 10 लाख से ज्यादा है, 25 लाख या उससे कम है तो 10% ऑफ द सैलरी। अगर पॉपुलेशन 25 लाख से ज्यादा है तो 25% ऑफ द सैलरी, राइट। फर्नीचर की कॉस्ट वही आ जाएगी, या तो 10% of the cost of furniture या फिर rent paid for the furniture. अगर ये अकोमोडेशन एम्प्लॉयर ने खुद ही किराए पर ली हुई है तो फिर लोअर ऑफ द फॉलोइंग, या तो actual charges paid by the employer या फिर 15% of your salary whichever is lower, right. और अगर एम्प्लॉयर ने आपको होटल में अकोमोडेट करवाया हुआ है तो फिर लोअर ऑफ या तो actual charges paid to the hotel या फिर 24% of your salary whichever is lower, ठीक है, ये आ जाता है। इसमें, इससे रिलेटेड कुछ और पॉइंट्स हैं, आओ देखते हैं। In all the cases above, if the employer recovers any amount from the employee, be it for rent or for furniture, it is deducted from the value of perquisite calculated above. एकदम कॉमन सेंस वाली बात है, ठीक है, कि अगर एम्प्लॉयर आपसे कुछ भी पैसा ले ले रहा है तो फिर वो एकदम रेंट फ्री कहां हुआ, तो उसका, उस अमाउंट को माइनस कर दिया जाएगा और बचे हुए अमाउंट पर ही आपको टैक्स देना होगा। सैलरी का मतलब क्या हो जाता है? Basic plus DA in terms plus bonus plus taxable allowances plus all types of commission plus monetary income other than perquisites. कल जब हम अलाउंसेस में देख रहे थे तो सैलरी का मतलब क्या था? Basic plus DA in terms plus commission on turnover. लेकिन यहां पर रेंट फ्री अकोमोडेशन के केस में जब आप सैलरी को कैलकुलेट करोगे तो यहां पर अलग-अलग प्रकार की सैलरीज आएंगी। तो बेसिक, डीए इन टर्म्स और कमीशन, बस यहां पर कमीशन ऑल टाइप्स का आ जाएगा, ठीक है। ये तीन चीजों तो सेम हो गई, बस इतना आपको ध्यान रखना है कि कमीशन ऑन टर्नओवर की जगह सभी टाइप का कमीशन आ जाएगा, तो ये हो गया। उसके बाद जो बची हुई तीन चीजें हैं वो कौन-कौन सी हैं? बोनस, टैक्सेबल अलाउंसेस और monetary income other than perquisites. Perquisites को छोड़ के कोई भी, तो अलाउंस, परक्विजिट, बोनस, ठीक है, बोनस, अलाउंस, परक्विजिट, राइट। अलाउंस और परक्विजिट तो एकदम क्लियर है, और बोनस भी एक टर्म है जो आप लोग सुनते ही रहते हो कि बोनस मिला, बोनस मिला, बोनस मिला, राइट। तो जो तीन चीजें जो हम लोग कल याद कर चुके थे वो तो सेम हो गई, बेसिक, डीए, कमीशन। बस यहां पर क्या है कि कमीशन इन, uh, कमीशन ऑन टर्नओवर नहीं है, यहां पर कमीशन सभी टाइप का है। उसके बाद की जो तीन चीजें अलाउंसेस और परक्विजिट्स हो गई, ठीक है, अलाउंसेस और परक्विजिट, बस इतना ध्यान रखना है यहां पर अदर देन परक्विजिट्स है, ठीक है, लिखा है monetary income other than perquisite. Perquisite सिर्फ एक कीवर्ड बता रहा हूं जिससे आपको याद रहे, राइट। तो टैक्सेबल अलाउंसेस भी ऐड करोगे और मॉनेटरी इनकम ऐड करोगे अदर देन परक्विजिट्स, परक्विजिट्स को ऐड नहीं करना है, ठीक है, सिर्फ याद करने के लिए कीवर्ड बता रहा था। और उसके बाद बोनस आ जाएगा। इधर देखो, For calculating the salary, perquisites shall not be considered. देख लिया हमने, the salary as per note 2 should be calculated on due basis, that is only the salary of current year should be considered, advance salary और arrears in salary should be ignored. तो ठीक है, सिर्फ इसी साल की सैलरी को देखेंगे। Salary as per note 2 should be considered for the time for which the assessee has occupied the house. ठीक है, जितने टाइम के लिए उसने ऑक्यूपाई किया है, सपोज उसने 3 महीने के लिए ऑक्यूपाई किया हुआ हाउस को, तो हम सैलरी भी इन्हीं 3 महीनों की ही कैलकुलेट करेंगे, साल भर की नहीं करेंगे। Employer contribution towards provident fund and interest should be ignored. तो ये प्रोविडेंट फंड वगैरह क्या होता है इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। तो एम्प्लॉयर अगर प्रोविडेंट फंड में कुछ भी कंट्रीब्यूट करता है तो उसको आप सैलरी के कैलकुलेशन में कंसिडर नहीं करोगे। For computing salary as per note 2, retirement benefits should not be considered, that is gratuity, pension, leave salary, etc. तो ये ग्रेचुइटी, पेंशन, लीव सैलरी वगैरह अगर कुछ दिया हुआ है तो उसको कंसिडर नहीं करना है। वैसे एकदम सिंपल है, फालतू के एक्सप्लेनेटरी पॉइंट्स है ये। If hotel facility is provided at the time of transfer of employee and if it is up to 15 days, then it is not taxable. ठीक है, जैसे होटल अकोमोडेशन में हम लोगों ने देखा था ना, या तो एक्चुअल चार्जेस पेड या पेबल या फिर 20% of the salary whichever is lower is taxable. लेकिन अगर आपको किसी एक शहर से दूसरे शहर ट्रांसफर करवाया गया और वहां पर आपको 15 दिन के लिए होटल में रुकवाया गया तो 15 दिन तक आपसे कोई टैक्स नहीं लिया जाएगा। 15 दिन के ऊपर जितने भी चार्जेस पेड हैं या 20% of the salary whichever is lower के बेसिस पे आपको टैक्स पे करना पड़ जाएगा। आगे देखो, if the employee has been transferred to another place and he has been provided an accommodation at the new place while still retaining the accommodation of the old place. मेरा ट्रांसफर इलाहाबाद से, अ, नोएडा किया गया, मेरे पास एक प्रॉपर्टी इलाहाबाद में भी है, उसको भी मैं अकोमोडेट, उसको भी मैं होल्ड करके रखा हुआ हूँ, और नोएडा में मेरे को नई प्रॉपर्टी भी दे दी गई है तो उसमें भी मैं रह रहा हूँ। ठीक है, तो अब क्या हुआ, For the first 90 days, the value of rent-free accommodation will be the value of that accommodation or the value of which is lower as calculated as per the rules. ठीक है, तो अभी इलाहाबाद वाली भी, अ, वो प्रॉपर्टी है, इलाहाबाद वाली भी अकोमोडेशन है और नोएडा वाली भी अकोमोडेशन है, तो टैक्सेबल कौन सी होगी, इन दोनों की हम लोग निकालेंगे कि क्या-क्या वैल्यू आनी चाहिए, इन दोनों में से जो भी लोअर होगी वो टैक्सेबल हो जाएगी। 90 दिन के बाद, after 90 days, the value of rent-free accommodation shall be the total value of both the accommodations. तो 90 दिन के बाद दोनों accommodations के जो भी वैल्यू आएगी उस पर मेरे को टैक्स देना पड़ जाएगा। चलो सर, रेंट फ्री अकोमोडेशन हमारा खत्म हुआ। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चंस हम लोग देखना स्टार्ट करते हैं। देखो, Mister C is a finance manager in ABC Limited. Company has provided him with rent free unfurnished accommodation in Mumbai. अब मुंबई एक ऐसा शहर है जिसकी पॉपुलेशन 25 लाख से ज्यादा है, ठीक है, 25 लाख से ज्यादा ही है, तो 25% ऑफ द सैलरी आपका टैक्सेबल होगा अगर ये rent free accommodation is owned by the employer.
He gives you the following particulars. Basic salary 6000 रुपए पर मंथ, डियरनेस अलाउंस 2000 रुपए per month, 30% is for retirement benefits, bonus 1500 रुपए per month. Even though the company allotted the house to him on 1st April 2022, he occupied the same only from 1st November 2022. तो हम कितने टाइम का बेसिक सैलरी वगैरह देखेंगे? नवंबर से देखेंगे, ठीक है, जितने टाइम के लिए वो रहा है उस टाइम के लिए देखेंगे। Calculate the taxable value of perquisite for assessment year 23-24। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आ जाओ देखते हैं। तो सबसे पहले बेसिक सैलरी, बेसिक सैलरी कितनी आएगी आपकी? सिक्स थाउजेंड रुपीज है, ठीक है। और ये, अ, अलॉटमेंट फर्स्ट अप्रैल से हुआ है, लेकिन रहा कब से? एक्विजिशन फर्स्ट नवंबर से किया गया है, तो पांच महीने, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, पांच महीने, तो छह हजार इंटू पांच, तीस हजार रुपये आ गया, तीस हजार रुपये आ गया। उसके बाद डियरनेस अलाउंस देखें two thousand rupees per month, ठीक है, तो टू थाउजेंड रुपीज पर मंथ। हम लोग टैक्सेबल परक्विजिट की वैल्यू निकाल रहे हैं, टैक्सेबल परक्विजिट की वैल्यू निकाल रहे हैं, ठीक है। तो टू थाउजेंड रुपीज इंटू फाइव और इसका थर्टी परसेंट, क्योंकि डीए इन टर्म्स ही कैलकुलेट किया जाता है, तो thirty percent of two thousand rupees into five, अरे टू थाउजेंड रुपीज इंटू फाइव इसका थर्टी परसेंट ये आता है तीन हजार रुपए, ठीक है। उसके बाद बोनस पंद्रह सौ रुपए पर मंथ, तो one thousand five hundred rupees into five, ठीक है, बोनस पंद्रह सौ रुपए पर मंथ, तो पंद्रह सौ रुपए इंटू फाइव ये आया साढ़े सात हजार। ये हमारी, अच्छा और कोई अलाउंस परक्विजिट कुछ भी आया, और कोई भी अलाउंस परक्विजिट कुछ भी आया, और कुछ अलाउंस परक्विजिट यहां पर नहीं है, कोई और बोनस नहीं है, कोई और कमीशन वगैरह कुछ भी नहीं है। इसी को आप टोटल कर लोगे तो ये आ जाएगा आपका thirty thousand plus three thousand plus seven thousand five hundred, this comes to forty thousand five, this comes to what, forty thousand five hundred. ठीक है, अब देखो यहां पर कहीं पर भी ये नहीं लिखा हुआ है कि जो अकोमोडेशन है वो एम्प्लॉयर की खुद की अकोमोडेशन है, ठीक है, यहां कहीं पर भी ये नहीं लिखा हुआ है कि जो अकोमोडेशन है वो एम्प्लॉयर की खुद की अकोमोडेशन है, तो हम अज्यूम नहीं करेंगे कि अकोमोडेशन खुद की है, राइट। हम अज्यूम बिल्कुल भी नहीं करेंगे कि अकोमोडेशन खुद की है। हम सिंपली क्या करेंगे, हम सिंपली ये वाली चीज देखेंगे, lower of actual rent paid by the employer या 15% ऑफ द सैलरी, ये आपका टैक्सेबल हो जाएगा। सैलरी आ गई आपकी, सैलरी का 15% निकालो तो 40,500 का 0.15 ये आ जाता है 6075, 6075, this is the value of taxable perquisite. ठीक है, तो since, uh, Mister C occupies the house only from 1st November, we have to include salary due to him only in respect of months during which he has occupied the accommodation. Hence, salary for 5 months, that is from 1st November to 31st March, will be considered.
राइट। यहां पर क्वेश्चन में हमें यह भी नहीं दिया हुआ है कि एम्प्लॉयर ने कितना पैसा पे किया, तो कोई बात नहीं, उसको इग्नोर कर देंगे। हमारी 15% ऑफ सैलरी के हिसाब से six, six thousand seventy five rupees आपका आ गया है, राइट। तो rent paid by the employer या 15% of our salary whichever is lower, ये है। अगर प्रॉपर्टी खुद की ओन्ड होती तब हम पॉपुलेशन के बेसिस पर देखते तो 25% ऑफ द सैलरी हम निकालते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर कहीं पर भी क्वेश्चन में मेंशन नहीं है कि प्रॉपर्टी खुद की ओन्ड है, तो हमने ये अज्यूम किया है कि प्रॉपर्टी खुद की ओन्ड नहीं है, ठीक है। आइए सर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Mister C is a finance manager in ABC Limited. The company has provided him with rent-free unfurnished accommodation in Mumbai. He gives you the following particulars. Basic salary 6000 रुपए per month, DNS allowance 2000 रुपए per month, 30% is for retirement benefits, bonus 1500 रुपए per month. Even though the company allotted the house to him on 1st April 2022, he occupied the same only from 1st November 22. Compute the value of perquisite if Mr. C is required to pay a rent of 1000 रुपए per month to the company for use of this accommodation. तो यहां पर ये जो आया था 6075 आया था, इसमें से 1000 रुपीस पर मंथ माइनस कर दो आप, पांच महीने का 5000 माइनस कर दो, तो 1075 will be the taxable value, ठीक है। क्योंकि ये आपकी 15% ऑफ द सैलरी आया, any amount recovered from the employee by the employer will be deducted, will not be taxable, right. तो यहां पर ये क्या हो गया, सेम चीज है ये, तो 30,000 इधर, 30,000, ये 3,000, ये 7,500, 7,500, टोटल कितना आया 40,500, ठीक है। 15% कितना होगा इसका, 15% होगा 6075, 6075 और 5,000 रुपीज। 5,000 क्यों? क्योंकि हर महीने के लिए 1,000 रुपए रिकवर किया रहा है, यहाँ पर 1,000 रुपीज पर महीने, पर मंथ रिकवर हो रहा है, तो टैक्सेबल वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1075 रुपीज आपकी टैक्सेबल वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। 1075 रुपीज आपकी टैक्सेबल वैल्यू यहां पर निकलकर आ जाएगी, राइट। चलो आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। Mister C is a finance manager, सब कुछ सेम है। इधर देखो, even though the company allotted the house to him on 1st April 2022, he occupied the same on 1st November. Compute the value of perquisite if Mr. ABC Limited has taken this accommodation on a lease rent of बारह हजार बारह सौ रुपए पर मंथ। अब यहां पर दिया हुआ है कि एबीसी लिमिटेड ने इस अकोमोडेशन को 1200 रुपए पर मंथ की लीज पर लिया हुआ है, तो रेंट पेड या 15% of the salary whichever is lower, ठीक है, ये हो जाता है। And Mister C is required to pay a rent of 1000 rupees per month to the company for the use of this accommodation. तो पहले हम लोग लोअर वाला देखेंगे, उतना टैक्सेबल होगा, minus 1000 rupees per month minus 5000 रुपए करेंगे, तब जो आएगा वो आपका टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। आइए सर देखते हैं इसको। तो यहां पर शुरुआत वाली चीजें तो सेम है, बेसिक 30,000, 3,000, 7,500, तो ये आ गया आपका 30,000, ठीक है, ये आ गया 30,000, इसको इनर कॉलम में लिख लेते हैं।
तीस हजार, ठीक है। उसके बाद thirty percent of two thousand into five, तो ये कितना आता है, ये आता है तीन हजार रुपए। अच्छा हाँ, ये आता है तीन हजार रुपए। उसके बाद one thousand five hundred rupees into five, one thousand five hundred into five कितना आता है, साढ़े सात हजार, ये आया साढ़े सात हजार। टोटल कितना आया, टोटल आया forty thousand five hundred, forty thousand five hundred. इसका पंद्रह परसेंट कितना आता है, पंद्रह परसेंट इसका आता है six zero seven five, six zero seven five, ठीक है। अब कंपनी ने बारह सौ रुपए पर मंथ पे किया, तो बारह सौ रुपए पांच महीने के लिए पे किया होगा, बारह सौ इंटू फाइव कितना, छह हजार रुपए पे किया, छह हजार रुपए पे किया। तो हमारे लिए टैक्सेबल क्या हो जाता है, दिस और this which ever is lower, तो हमारे लिए टैक्सेबल हो जाएगा छह हजार रुपए, ठीक है। हमारे लिए टैक्सेबल हो जाएगा छह हजार रुपए। इसमें हमने हजार रुपए पर मंथ पे किया तो पांच हजार रुपए माइनस हो जाएगा और हमारे लिए टैक्सेबल कितना हो जाएगा, वन थाउजेंड रुपए, ठीक है। एम्प्लॉय के लिए टैक्सेबल हो जाएगा वन थाउजेंड रुपीज। I hope यहां तक की बात आप सबको समझ में आ गई। बोलो रिश्ते फॉरएवर, बोलो रिश्ते फॉरएवर, ठीक है। और अगर किसी ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, mister C is a finance manager, सब कुछ सेम है। Compute the value of perquisite if ABC Limited has provided a television WDV दस हजार रुपए, कॉस्ट पच्चीस हजार रुपए and two air conditioners. The rent paid by the company for air conditioners is चार सौ रुपए per month each. The television was provided on first January two thousand twenty-three. However, Mister C is required to pay a rent of one thousand rupees per month to the company for use of this furnished accommodation. Okay, furnished accommodation आ गई है और जो फर्नीचर वगैरह है वो खुद का प्रोवाइड किया हुआ है, तो जो भी आपका निकल कर आएगा उसमें से हम लोग ten percent of the cost add कर देंगे। वैल्यू ऑफ अनफर्निश्ड अकोमोडेशन निकालेंगे, उसमें टेन परसेंट ऐड कर देंगे, वैल्यू ऑफ फर्निश्ड अकोमोडेशन आ जाएगी, ठीक है। आओ देखते हैं इसको, लेट्स सी। तो value of rent free unfurnished accommodation, unfurnished accommodation कैसे आएगी, fifteen percent of the salary. तो देखो बेसिक सैलरी आपकी वही तीस हजार रुपए महीने की आई, सॉरी तीस हजार रुपए की आई, इसमें तीन हजार रुपए ये ऐड किया और सात हजार पांच सौ रुपए ये ऐड किया, सात हजार पांच सौ रुपए ये ऐड किया, ये आ गया आपका चालीस हजार पांच सौ रुपए। सेम क्वेश्चन बार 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 आ रहा है तो इसलिए याद हो गई ये फिगर्स। और उसके बाद इसका पंद्रह परसेंट कितना आता था, सिक्स जीरो सेवन फाइव आता था, ठीक है, इसका पंद्रह परसेंट आता था सिक्स जीरो सेवन फाइव। तो value of rent free unfurnished accommodation क्या हो गया, six zero seven five, six zero seven five. यहां पर कहीं वो तो दिया नहीं है बारह सौ रुपए पर मंथ पे करने वाला, इस वाले क्वेश्चन में नहीं दिया है कि बारह सौ रुपए पर मंथ पे करेंगे, तो हम अपने आप से अज्यूम नहीं करेंगे बारह सौ रुपए पर मंथ पे भी तो करता था, तो रेंट पेड और fifteen percent of salary whichever is lower, इस वाले क्वेश्चन में दिया नहीं है, तो इस वाले क्वेश्चन में हम लोग डायरेक्टली सिक्स जीरो सेवन फाइव लेंगे। ये आई वैल्यू ऑफ अनफर्निश्ड अकोमोडेशन। अब इसमें फर्नीचर की कॉस्ट को ऐड करेंगे, तो आप देखो फर्नीचर की कॉस्ट को, एक तो पच्चीस हजार रुपए का ये टेलीविजन प्रोवाइड किया गया है और एयर कंडीशनर्स प्रोवाइड किए हैं, और एयर कंडीशनर्स के लिए rent paid by the company for the air conditioners is four hundred rupees per month, ठीक है।
Television was provided on first, uh, first January 2023। तो फर्स्ट जनवरी 2023 को किया हो या कुछ भी किया हो, ठीक है, हम क्या लेंगे, 10% ऑफ 25,000 रुपीज, 10% ऑफ 25,000 रुपीज तीन महीने के लिए लेंगे। ऑब्वियसली पूरे साल के लिए 10% चार्ज करना तो नाइंसाफी हो जाएगी ना। जब आपको टेलीविजन तीन महीने के लिए प्रोवाइड किया गया है तो तीन महीने का ही तो उससे लेंगे। तो 25,000 इंटू 10% कॉस्ट का, ठीक है ना। तो देखो 10% of cost for 3 months television में, तो 10% ऑफ 25,000 फॉर थ्री बाई ट्वेल्व, 25,000 का 10% थ्री बाई ट्वेल्व कितना आता है ये, 625 रुपीज ये आ जाता है, ठीक। अब एसी के बारे में बात करते हैं, तो एसी खुद का ओन तो है नहीं, तो जितना किराया पे किया जा रहा है उतना किराया टैक्स ले लो, ठीक। तो 400 रुपीज पर मंथ ईच, दो एसी है 5 महीने के लिए, तो 400 into two into five, 400 into two into five, 400 into two into five कितना हो गया, 4000 रुपए यहां पर आपका आ जाएगा। तो एसी के लिए 4000 रुपए आ गया। दो एसी दिए 400 रुपए पर मंथ पे, तो air conditioners rent paid by the employer 400 rupees per unit into two into five months, तो ये आ जाता है आपका 4625, 4625। ये फर्नीचर की वैल्यू हो गई। तो अनफर्निश्ड की वैल्यू ये हो गई, फर्नीचर की वैल्यू हो गई 4625, 4625। तो रेंट फ्री अकोमोडेशन की जो टैक्सेबल वैल्यू हुई 6075 प्लस 4625, ये आता है 10,700, 10,700 ये आ जाता है। इसमें से आप 5,000 रुपया माइनस कर दो, क्योंकि आपसे पांच, आपसे हजार रुपये महीना रिकवर किया जा रहा है, तो 5,000 रुपये माइनस कर दो, तो 5,700 will be the value of taxable perquisite, ठीक है। 5,700 will be your value of taxable perquisite. बस जरा सा पानी पी लूं, उसके बाद आगे करता हूं। आप लोग पढ़ो अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन सिंपल है, अगला क्वेश्चन सेम टाइप का ही है, पढ़िए इसको। Come on come on come on, हाँ जी चलें आगे। तो देखो ये वाला question, Mister C is a financial manager, सब कुछ सेम है। Even though the company allotted the house room on 1st April 22, he occupied the same only on 1st November 22. ABC Limited has provided a television, WDV 10,000, cost 25,000 and two air conditioners. The rent paid by the company for the air conditioners is 400 rupees per month each. Chalo. Television was provided by 1st January 2023. However, Mr. C is required to pay a rent of 1000 rupees per month to the company for use of this furnished accommodation. Compute the value of perquisite if Mr. C is a government employee. Government employee है। अगर ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो जाता है तब तो बाकी सारी की सारी चीजें ऐसी की तैसी हो जाए। लाइसेंस फी के बेसिस पर ही आंसर आएगा बस। तो licence fee determined by the government for this accommodation was 700 rupees per month. तो अनफर्निश्ड अकोमोडेशन की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, 700 रुपीज इंटू 5 माइनस 5000।
माइनस रेंट पेड, ठीक है, seven thousand rupees into seven thousand rupees into five, ठीक है, सेवन थाउजेंड रुपीज इंटू फाइव, ये अनफर्निश्ड अकोमोडेशन की वैल्यू आएगी, माइनस रेंट पेड तो बाद में माइनस करेंगे। सेवन थाउजेंड रुपीज, ये मैं भूल गया था कि फर्निश्ड फर्नीचर भी है इसमें, तो seven thousand seven hundred rupees into five ये अनफर्निश्ड अकोमोडेशन की वैल्यू आएगी। इसमें अब कुछ नहीं होगा कि सैलरी का पंद्रह परसेंट लो या चौबीस परसेंट लो या ये सब कोई नाटक ही नहीं है, क्योंकि सरकारी इंप्लॉई है और सरकार ने लाइसेंस भी डिटरमिन कर लिया seven hundred rupees per month, तो seven hundred rupees per month के बेसिस पे ही आपकी टैक्सेबिलिटी आएगी। तो value of rent free unfurnished accommodation seven hundred rupees into five, तीन हजार पांच सौ, और इसमें फर्नीचर की वैल्यू ऐड कर देंगे तो फर्नीचर की वैल्यू तो वही हो जाएगी ten percent of cost for three months, तो कितना आएगा ये टेन परसेंट ऑफ पच्चीस हजार, पच्चीस हजार into point one into three by twelve, ये आता है सिक्स ट्वेंटी फाइव। और एसी के लिए चार हजार रुपए, एसी के लिए चार हजार रुपए, वही सेम है ना क्योंकि, तो फोर सिक्स टू फाइव, तो तीन हजार पांच सौ, फोर सिक्स टू फाइव, तो ये क्या आ जाएगा आपका तीन हजार पांच सौ plus four six two five, this is eight one two five, eight one two five. इसमें हजार रुपए फॉर फाइव आप माइनस कर दो, पांच हजार माइनस कर दो, और ये आ जाता है three one two five. This will be your taxable value of perquisite. I am sure आप सबको समझ में आ गया। बोलो निश्चय फॉरएवर, बोलो निश्चय फॉरएवर। ठीक है सर, काफी comprehensively rent free unfurnished rent free accommodation समझ में आ गया होगा। आओ कुछ और क्वेश्चंस देखते हैं, because the more number of questions you practice the better you will be. Calculate the value of perquisite, if any, chargeable to tax in respect of free accommodation provided by the employer in a hotel to an employee for 10 days when he was transferred from Delhi to Mumbai. तो एक जगह से दूसरी जगह अगर ट्रांसफर हो रहा है तो 15 दिन तक फ्री, 15 दिन तक कोई टैक्सेबल नहीं। तो दिल्ली से मुंबई ट्रांसफर हुआ, 10 दिन के लिए दिया तो free. When the employee is provided accommodation in a hotel for a period not exceeding 15 days on account of his transfer from one place to another, then value of such perquisite shall be nil. In this case, since the period of hotel accommodation does not uh, doesn't exceed 15 days and the same has been provided on the transfer of the employee from Delhi to Mumbai, the same shall be exempt. Throughout the year as per the contract of employment. तो आप देखो, when hotel accommodation is provided throughout the year as per the contract of employment, the taxable value shall be the lower of what actual charges paid या payable to such hotel या 24% of the salary, whichever is reduced, whichever is lower. और इसमें से अगर employer उससे कुछ भी recover कर रहा है, any amount recovered from the employee shall be reduced. Simple. Next question. Next question ये रहा आप लोगों के सामने। आइए इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए। Let's see. Compute the value of perquisite in respect of rent-free furnished house if Ashok stays in a city with a population of not exceeding 10 lakh rupees. तो कितना आता है? 7.5% of salary. Exceeding 10 lakh but not exceeding 25 lakh, तो कितना आता है? 15% या 10%? 10% है मेरे ख्याल से, 10% है ना?
हाँ, इतना सारा कर डाला हमने आज ही। दस परसेंट है, दस परसेंट है, सेवन पॉइंट फाइव, दस और फिर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो यहां पर ये आएगा आपका, आ गया, हाँ यहां पर दस परसेंट आ जाएगा आपका और यहां पर पच्चीस परसेंट आ जाएगा, ठीक है। सेवन पॉइंट फाइव, दस और पच्चीस। Ashok is in receipt of the following amounts from his employer during the previous year. Basic pay एक लाख अस्सी हजार, डियरनेस अलाउंस पच्चीस percent of the basic pay, commission पांच percent of the basic pay, bonus आठ हजार। His employer has paid income tax of 5,000 rupees and professional tax of 1,500 rupees on his behalf. Besides, his employer provided refrigerator and television costing 24,000 rupees and paid 500 rupees per month towards rent of another furniture provided. आइए, काफी comprehensive question. Let's see. काफी comprehensive question. ठीक, कैलकुलेट हमें क्या करना है? Compute the amount, value of perquisite in respect of rent free furnished house. ठीक है, तो rent free furnished house के लिए हम लोगों को करना है। तो एक काम करते हैं, एक ही बार में इन तीनों को सॉल्व करते हैं यहां पर, अदरवाइज तीन बार में सॉल्व करना पड़ेगा। तो तीनों को जब सॉल्व करेंगे तो हम लोगों ने पर्टिकुलर्स बनाए, cities having population less than ten lakhs, more than ten lakhs, और ये अरे fifteen percent, I am very sorry, I am extremely sorry, यहां पर ये जो ट्वेंटी फाइव परसेंट है ना, ये ट्वेंटी फाइव परसेंट नहीं होगा, ये फिफ्टीन परसेंट होगा। ये, ये जो ट्वेंटी फाइव परसेंट है ना, ये ट्वेंटी फाइव परसेंट नहीं होगा, ये फिफ्टीन परसेंट होगा। मुझे लग रहा था कुछ तो गड़बड़ी चल रही है। ठीक है, साढ़े सात, दस और पंद्रह। ठीक है, I apologise, I am sure आप में से कई सारे लोग शुरुआत से ये भी कर रहे होंगे अरे पच्चीस नहीं है, पच्चीस नहीं है, पच्चीस नहीं है, बट ठीक है, कोई बात नहीं। ठीक है, तो ये पंद्रह है, again I apologise for this, for this mistake. ठीक, तो पंद्रह परसेंट ऑफ द सैलरी यहां पर लिया जाएगा। चलो सर, पंद्रह परसेंट ऑफ द सैलरी हम लोग यहां पर लेंगे। कंटिन्यू करते हैं अपना ये वाला डिस्कशन। ठीक है, तो देखो, चलो सर कंटिन्यू करते हैं फिर। तो, अ, पंद्रह परसेंट ही होगा, पच्चीस परसेंट नहीं होगा। ठीक है, चलो आ जाओ देखते हैं। Perquisite value of rent free accommodation, perquisite value of rent free accommodation. आओ सबसे पहले तो सैलरी कैलकुलेट की जाए। बेसिक पे कितना है? बेसिक पे है आपका वन लाख एट्टी थाउजेंड रुपीज का। बेसिक पे है वन लाख एट्टी थाउजेंड रुपीज का। ठीक है, डियरनेस अलाउंस देखें, डियरनेस अलाउंस है क्या? twenty-five percent of the basic pay, twenty-five percent of the basic pay, और कहीं पर लिखा नहीं है कि ये रिटायरमेंट बेनिफिट्स का पार्ट फॉर्म कर रही है या नहीं कर रही है, तो हमने अज्यूम कर लिया कि रिटायरमेंट बेनिफिट्स का फॉर्म पार्ट कर रही है। तो twenty-five percent of basic pay, twenty-five percent of एक लाख अस्सी हजार, एक लाख अस्सी हजार का ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना आता है? ये आ जाता है फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज। ठीक है, ये आ जाता है आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज।
45,000 रुपीज। कमीशन है 5% ऑफ 1,80,000। कमीशन यही होगा आपका, commission 5% of the basic pay, ठीक है, क्योंकि यहां पर जब हम rent free unfurnished, rent free accommodation के बारे में बात करते हैं तो सैलरी कैलकुलेट करते समय सारी चीजें आती है ना, bonus, commission, all types commission सब कुछ आता है। तो कमीशन यहां पर दिया हुआ है 5% ऑफ द बेसिक पे, तो कमीशन को भी हम लोग ऐड करेंगे, तो 5% ऑफ एक लाख अस्सी हजार, एक लाख अस्सी हजार का 0.05, ये आ जाता है 9,000, ये आ गया आपका 9,000। उसके बाद बोनस 8,000 का, बोनस भी हमारा ऐड हो जाएगा, ठीक है, बोनस भी हम लोग ऐड कर देंगे, बोनस भी हम ऐड करेंगे। उसके बाद देखो, his employer had paid income tax of five hundred, five thousand and professional tax of 1500 rupees on his behalf. तो ये सारी चीजें भी यहां पर क्या आएंगी, क्या ये सारी चीजें यहां पर आएंगी? तो ये सारी चीजें यहां पर नहीं आएंगी। क्यों? क्योंकि ये परक्विजिट्स हैं, ये परक्विजिट्स है ना। मुझे income tax पे करना था, एम्प्लॉयर ने पे कर दिया। मुझे प्रोफेशनल टैक्स पे करना था, एम्प्लॉयर ने पे कर दिया, ठीक है। तो ये तो परक्विजिट्स हो गई, तो अभी इन परक्विजिट्स को हम लोग नहीं कंसिडर करेंगे। Income tax and professional tax, since it is perquisite, it shall not be included, ठीक है। तो salary for the purpose of rent free accommodation कितना आया आपका? ये आया 1,80,000 प्लस 45,000 प्लस 9,000 प्लस 8, two lakh forty two thousand, two lakh forty two, ठीक है, टू लाख फोर्टी टू थाउजेंड आ गया। अच्छा, अभी यहां पर है क्या? हाँ, टू लाख फोर्टी टू थाउजेंड आया, ओके, टू लाख फोर्टी टू थाउजेंड आ गया, बात खत्म हो गई। अब अगर इसकी पॉपुलेशन लेस देन 10 लाख है तो 7.5% ऑफ ले लेंगे, 7.5% ऑफ 2,42,000, तो इसका 0.075 कितना आता है ये? 18,150, 18,150 ये आ जाता है, ठीक है। अगर यही है तो 24,200, 24,200 आ जाएगा, और नहीं तो 15,000 ले लेते हैं। 15,000 किसका? टू फोर्टी टू हंड्रेड का, टू लाख फोर्टी टू थाउजेंड का 15% लेते हैं तो 15% आता है 36,300 रुपीज, 36,300 रुपीज यहां पर ये आ जाता है, ठीक है। अब देखो इसमें रेंट फ्री अनफर्निश्ड अकोमोडेशन की वैल्यू आ गई। अब वैल्यू ऑफ फर्नीचर हम लोग ऐड करते हैं, ठीक है। तो देखो वैल्यू ऑफ फर्नीचर के लिए यहां पर दिया हुआ है, Besides, his employer provided refrigerator and television costing 24,000 rupees. तो 24,000 रुपीज की कॉस्ट का दिया हुआ है, तो 10% ऑफ 24,000 ऐड करेंगे तो 2,400 रुपीज हम ऐड करेंगे, तो 2,400 रुपीज इधर भी आएगा, 2,400 रुपीज इधर भी आएगा, 2,400 रुपीज इधर भी आएगा, और paid 500 rupees per month towards rent of other furniture provided. तो साल भर का कितना हो गया, 500 इंटू 12, तो 6,000 रुपीज हो गया, तो 6,000 बाकी फर्नीचर के लिए भी हो जाएगा, 6,000 इधर भी ऐड होगा, 6,000 इधर भी ऐड होगा, और 6,000 आपका इधर भी ऐड हो जाएगा, 6,000 आपका इधर भी ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया 18,150 प्लस 2,400 प्लस 6,000, तो this is what, this is 26,550, 26,550। इधर अगर हम लोग देखें तो ये क्या है, 24,200 प्लस 2,400 प्लस 6,000, तो ये कितना आ गया 32,600, 32,600। ठीक है, उसके बाद इधर आप लोग अगर देखें 36,300 प्लस 2,400 प्लस 6,000, ये कितना आ गया 44,700, 44,700 ये आपका आ गया है and this completes your answer. ठीक है, और इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 16 भी आपका खत्म हो जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर 17 देखा जाए। क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं फटाफट से। क्वेश्चन नंबर 17 ये सीएस में आया था जून 2008 में, 5 नंबर का सवाल था। आओ देखते हैं, बड़ा मजा आएगा इसमें, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है। देखो, Mrs Padma age 25 years is offered an employment by Preetam Limited at a basic salary of 24,000 rupees per month. Other allowances according to the rules of the company are dearness allowance 18% of the basic pay, not forming part of salary for calculating retirement benefits, bonus 1 month basic pay, project allowance 6% of basic pay. Project allowance कितना आ गया? 6% of basic pay यहां पर project allowance आ गया है। उसके बाद देखो, company gives Mrs. Padma an option either to take a rent-free unfurnished accommodation at Mumbai, for which the company would directly bear the rent of 15,000 rupees per month, or to accept a house rent allowance of 15,000 rupees per month and find out her own accommodation. ठीक है, अब इस वाले क्वेश्चन में दोनों चीजों का आपको एक फील मिलेगी कि अच्छा हाउस रेंट अलाउंस में क्या था और परक्विजिट्स में क्या था, rent free, uh, rent free accommodation में क्या था, दोनों चीजें यहां पर समझ में आएंगी। ठीक है, If Mrs. Padma opts for house rent allowance, she will have to pay 15,000 rupees per month for an unfurnished house. Which one of the options should be, uh, should be opted by Mrs. Padma in order to minimize her tax liability? आइए देखते हैं, एकदम प्रैक्टिकल सवाल सीएस के एग्जाम में पूछा गया था और अभी हम लोग इसको करने जा रहे हैं। ठीक है sir, alright, let's look at it. सबसे पहले टोटल टैक्सेबल इनकम हम लोग कैलकुलेट करेंगे एचआरए में और रेंट फ्री अकोमोडेशन में। बेसिक सैलरी तो वही रहेगी आपकी, बेसिक सैलरी कितनी दी हुई है, चौबीस हजार रुपए पर मंथ। ठीक है, बेसिक सैलरी आ गई आपकी चौबीस हजार रुपए इंटू बारह, तो ये आ गया आपका दो लाख अट्ठासी हजार रुपए। ये दोनों के केसेस में दो लाख अट्ठासी हजार रुपए ही रहेगा। ठीक है, दो लाख अट्ठासी हजार रुपए इधर भी और दो लाख अट्ठासी हजार रुपए इधर भी। उसके बाद DA, dearness allowance 18% of the basic pay, this is not forming part of the salary for calculating retirement benefits, लेकिन टैक्सेबिलिटी अगर होगी तो टैक्सेबिलिटी तो पूरी की पूरी होगी, तो 18% ऑफ दो लाख अट्ठासी हजार रुपए इंटू पॉइंट वन एट कितना आता है, 51,840।
51,840, ये भी आता है 51,840, ठीक है। उसके बाद देखो डियरनेस अलाउंस हो गया, बोनस वन मंथ बेसिक पे, तो बोनस कितना आया वन मंथ बेसिक पे, वन मंथ, वन मंथ का बेसिक पे चौबीस हजार है, तो बोनस इज चौबीस हजार रुपए, बोनस चौबीस हजार, बोनस चौबीस हजार। उसके बाद क्या पे है, उसके बाद project allowance six percent of basic pay, तो प्रोजेक्ट अलाउंस तो पूरी की पूरी टैक्सेबल हो जाती है। प्रोजेक्ट अलाउंस में कहीं पर कोई भी एग्जेम्पशन तो है नहीं, प्रोजेक्ट अलाउंस में कहीं पर कोई एग्जेम्पशन है नहीं, तो सिक्स परसेंट ऑफ बेसिक पे, तो बेसिक पे is two lakh eighty eight thousand, two lakh eighty eight thousand into zero point zero six, ये आ गया seventeen two eighty, seventeen thousand two hundred and eighty, seventeen thousand two hundred and eighty project allowance ये आ गया है। अब देखो हाउस रेंट अलाउंस कितना होगा, रेंट फ्री अकोमोडेशन कितना होगा, ये हम लोगों को अब कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं हाउस रेंट अलाउंस पर। याद है आप लोगों को हाउस रेंट अलाउंस में least of the following is exempt, जितना मिला उसमें से least of the following is exempt. कितना लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग में क्या क्या चीजें आती थी? Number one actual HRA received, number two rent paid minus ten percent of the salary, and number three forty percent या fifty percent of the salary, right. दूसरी चीज यहां पर सैलरी का मतलब क्या होता था? यहां पर सैलरी का मतलब होता था basic plus DA in terms plus commission on turnover, right. Rent free furnished, rent free accommodation के बारे में हम लोग अगर बात करें तो इसमें अलग-अलग रूल्स आ जाते हैं। सबसे पहले हाउस रेंट अलाउंस के बारे में बात करते हैं। अगर हाउस रेंट अलाउंस में जाती हैं ये, तो एक्चुअल हाउस रेंट कितना मिले, एक्चुअल हाउस रेंट अलाउंस इनको कितना मिलेगा? पंद्रह हजार रुपए पर मंथ का हाउस रेंट अलाउंस मिलेगा, ठीक है। तो इसमें से माइनस करेंगे हम लोग एक्चुअल लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग, तो पहले पंद्रह हजार इंटू बारह तो कर ही दूं मैं यहाँ पर, तो एचआरए रिसीव्ड पंद्रह हजार इंटू बारह, पंद्रह हजार इंटू बारह कितना आता है? एक लाख अस्सी हजार रुपए, एक लाख अस्सी हजार रुपए ये निकल कर आ जाता है। Now least of the following is exempt, actual HRA received तो एक लाख अस्सी हजार रुपए, एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड एक लाख अस्सी हजार रुपए, rent paid minus ten percent of the salary, तो रेंट इनको कितना पे करना होगा? रेंट इनको पंद्रह हजार रुपए पर मंथ पे करना होगा। ये देखो, if Mrs पंद्रह, Padma opts for house rent allowance, she will have to pay fifteen thousand rupees per month for an unfurnished house, right. तो इनको रेंट पंद्रह हजार रुपए पे करना पड़ेगा, तो रेंट पेड कितना हो जाएगा? यही हो जाएगा one lakh eighty thousand minus ten percent of the salary. अब टेन परसेंट ऑफ द सैलरी में क्या क्या आएगा आओ देखते हैं। Taxable value of rent free, ये तो रेंट फ्री अकोमोडेशन का ना, salary for the purpose of rent free accommodation नहीं, अच्छा salary for the purpose of rent free accommodation ही दिया हुआ है, तो मैंने मुझे salary for the purpose of HRA मैंने बनाया नहीं है, कोई बात नहीं। बेसिक होता है, basic is two lakh eighty eight thousand plus DA in terms, लेकिन यहाँ पे जो डीए वो तो इन टर्म्स है नहीं, plus commission on turnover, commission on turnover कुछ है ही नहीं, अच्छा इसलिए मैंने कोई वर्किंग नोट भी नहीं बनाया, ठीक है। तो दस परसेंट सिंपली क्या हो जाएगा, सैलरी हाउस रेंट अलाउंस के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर सैलरी को देखें तो फिर से दो लाख अठासी हजार रुपए की सैलरी होगी, तो टेन परसेंट ऑफ दो लाख अठासी हजार आप यहां से माइनस करोगे, दो लाख अट्ठासी हजार का टेन परसेंट एम प्लस एक लाख अस्सी हजार minus M R C is equal to one fifty one two hundred, आया वन फिफ्टी वन टू हंड्रेड। ठीक है, ये एकदम महज एक इत्तेफाक है कि जो, अ, रेंट फ्री अकोमोडेशन जो इनको हाउस रेंट अलाउंस मिल रहा है वो भी पंद्रह हजार का है और जो ये रेंट पे कर रही है वो भी पंद्रह हजार है। तो this one lakh eighty thousand is not this one lakh eighty thousand, ठीक है, this one lakh eighty thousand is rent paid वाला, रेंट जो पे कर रही है वो भी पंद्रह हजार है, तो कंफ्यूज मत होना। और फिर तीसरा क्या है, fifty percent of the salary. Why fifty percent of the salary? Because she is in Mumbai ना, मुंबई में कहां पे है? मुंबई, मुंबई, ठीक है। तो fifty percent of the salary, और यहां पर भी सैलरी में क्या हो जाएगा, वही two lakh eighty eight thousand, तो टू लाख एटी एट थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट ये आएगा one lakh forty four thousand, one lakh forty four thousand. इनमें से जो भी लीस्ट होगा वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, लीस्ट इज वन लाख forty four thousand, और फिर ये आपका, अ, <clears throat> वन एटी में से वन फोर्टी फोर को माइनस कर दिया जाएगा, वन एटी में से वन फोर्टी फोर को माइनस कर दिया जाएगा और ये हो जाएगा थर्टी सिक्स थाउजेंड, ये हो जाएगा थर्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। और thirty six thousand will be your taxable H R A. तो अब एच आर ए में अगर हम लोग देखते हैं तो एच आर ए थर्टी सिक्स थाउजेंड आपका टैक्सेबल यहां पर निकल कर आ जाता है, ठीक है। एच आर ए में थर्टी सिक्स थाउजेंड ये आपका यहां पर निकल कर आ जाता है। अब रेंट फ्री अकोमोडेशन के बारे में बात करते हैं, तो क्वेश्चन पढ़ते हैं सबसे पहले। ये अकोमोडेशन है क्या? The company gives Mrs Padma an option either to take a rent free unfurnished accommodation at Mumbai for which the company would directly bear the rent of fifteen thousand rupees per month. ठीक है, तो अब क्या यहां पर ये जो, अ, रेंट फ्री अकोमोडेशन है ये एम्प्लॉयर ने ओन किया हुआ है? नहीं, ये एम्प्लॉयर ने खुद ही किराए पर लिया हुआ है। तो अगर एम्प्लॉयर ने खुद ही किराए पर लिया होता है तो रेंट फ्री अनफर्निश्ड अकोमोडेशन की वैल्यू कैसे आती है? या तो rent paid by the employer या फिर fifteen percent of your salary whichever is lower, right? Rent paid by the employer या fifteen percent of the salary whichever is lower. तो इसके लिए सैलरी क्या आएगी आपकी? इसके लिए सैलरी में आपका सब कुछ आ जाएगा। तो रेंट फ्री अनफर्निश्ड अकोमोडेशन के लिए जब आप सैलरी कैलकुलेट करोगे, बेसिक सैलरी आपकी आएगी, बेसिक सैलरी two lakh eighty eight thousand की आएगी, प्लस डीए इन टर्म्स होता है तो डीए तो आएगा नहीं, plus sorry commission on turnover, commission, commission तो सारे के सारे टाइप्स के होते हैं वो भी नहीं होता है, लेकिन क्या बोनस आएगा? आ जाएगा। क्या प्रोजेक्ट अलाउंस आएगा? आ जाएगा। ये सारी चीजें आ जाएंगी एक्सेप्ट फॉर फिफ्टी वन एट फोर्टी। ठीक है, रेंट फ्री अकोमोडेशन में तो सब आता है ना, basic plus DA in terms plus सारे टाइप के कमीशन प्लस बोनस प्लस सारे taxable allowances plus other cash benefits other than perquisites. ठीक है, तो यहां पर टू लाख एटी थाउजेंड आ गया, टू लाख एटी एट थाउजेंड यहां पर आ गया, टू लाख ये टू लाख एटी एट थाउजेंड यहां पर आ गया। फिर डीएनएस अलाउंस तो है नहीं, पर ये बोनस है चौबीस हजार रुपए का, तो बोनस आया चौबीस हजार रुपए का। और ये जो प्रोजेक्ट अलाउंस है, प्रोजेक्ट अलाउंस आई आपकी सत्रह हजार दो सौ अस्सी की, सत्रह हजार दो सौ अस्सी की प्रोजेक्ट अलाउंस आ गई।
ठीक, तो ये हो गया two lakh eighty eight thousand plus twenty four thousand plus seventeen thousand two hundred and eighty, ये आता है three twenty nine two eighty, three twenty nine two hundred and eighty, ठीक है, three twenty nine two hundred and eighty आ गई। अब इसका फिफ्टीन परसेंट हम लोग लेंगे, इसका फिफ्टीन परसेंट या फिर पंद्रह हजार रुपए पर मंथ जो रेंट पे किया जा रहा है, विच एवर इज लोअर। तो least of the following, actual rent paid पंद्रह हजार इंटू बारह, पंद्रह हजार इंटू बारह इज एक लाख अस्सी हजार, तो एक लाख अस्सी हजार, एक लाख अस्सी हजार, या फिर फिफ्टीन परसेंट ऑफ द सैलरी, तो fifteen percent of three twenty nine two eighty, forty nine three ninety two, forty nine three ninety two, ठीक है। तो इन दोनों में से जो भी लोअर होगा वो हो जाएगा value of rent free accommodation, तो फोर्टी नाइन थ्री नाइनटी टू ये आपके पास आ जाता है, फोर्टी नाइन थ्री नाइनटी टू। तो अब आप यहां पर करोगे फोर्टी नाइन थ्री नाइनटी टू, अब आप देख लो किस केस में ज्यादा आ रही है इनकम, two eighty eight plus fifty one eight forty plus twenty four thousand plus seventeen two eighty plus thirty six thousand, इस केस में आ रही है four seventeen one twenty, four seventeen one twenty, ठीक है। और रेंट फ्री अकोमोडेशन के केस में क्या आ रहा है, रेंट फ्री अकोमोडेशन के केस में two lakh eighty eight thousand plus fifty one eight forty plus seventeen two eighty plus twenty four thousand plus forty nine three ninety two, ये आता है four thirty five hundred and twelve, four lakh thirty thousand five hundred and. तो अगर ये rent free rent free accommodation लेती है तो इसकी सैलरी आती है four thirty five hundred and twelve, और अगर एच आर ए कॉम्पोनेंट में जाती है तो फोर सेवनटीन वन ट्वेंटी। ज्यादा कहाँ हुआ है, ज्यादा यहाँ हुआ तो ज्यादा टैक्स यहाँ पर देना पड़ेगा, तो H R A option is preferred, ठीक है, H R A option prefer कर लिया जाता है। H R A option will be preferred, I am sure सबको समझ में आ गया। बोलो निश्चित फॉरएवर, बोलो निश्चित फॉरएवर, निश्चित फॉरएवर, बोलो निश्चित फॉरएवर, ठीक। तो therefore Mrs Padma should opt for house rent allowance to minimise tax liability. आइए, रेंट फ्री अकोमोडेशन कंप्लीट हुआ, अब हम आ जाते हैं परक्विजिट ऑफ मोटर कार और अदर कन्वेयंस फैसिलिटी, ठीक है। अगर मोटर कार की परक्विजिट प्रोवाइड की गई है एम्प्लॉयर ने, तो फिर उसकी टैक्सेबिलिटी एम्प्लॉय के हाथ में किस तरह से होगी वो अब हम लोग यहां पर डिस्कस करेंगे। आओ देखो, तो मोटर कार और अदर कन्वेयंस फैसिलिटी में या तो मोटर कार दी होगी या तो अदर कन्वेयंस दी होगी। अगर मोटर कार दी हुई है तो उसमें तीन केसेस आ सकते हैं, या तो motor car could be owned by the employer, या तो हायर्ड बाय द एम्प्लॉयर, मतलब एम्प्लॉयर के खुद की मोटर कार है, या तो एम्प्लॉयर ने कहीं से किराए पर ली हुई है, या फिर मोटर कार जो है ओन्ड बाय द एम्प्लॉय है। तो अब एम्प्लॉय की ही है तो फिर कैसे परक्विजिट हुई, तो उसका खर्चा पानी वो बेयर कर देगा एम्प्लॉयर, ठीक है, एम्प्लॉयर कहेगा गाड़ी रखे हो, हम कहेंगे हाँ रखे, तो एम्प्लॉयर कहेगा चलो आज से पेट्रोल वेट्रोल का खर्चा हम दे देंगे, ड्राइवर तुमको एक हम थमा दे रहे हैं, ठीक है। तो परक्विजिट तो हो गई, मोटर कार की परक्विजिट हो गई, लेकिन the motor car is owned by the employee, right. चलो ऐसे केस में अब क्या होता है, अगर ओन्ड बाय एम्प्लॉयर है तो देखो फिर से दो केसेस आते हैं। अगर ओन्ड बाय एम्प्लॉयर है फिर से दो केसेस आते हैं। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए पीडीएफ के नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो और वहां पर आप प्लीज देख लीजिएगा। हो सकता है स्क्रीन पे आप लोगों को उतने अच्छे से दिखाई ना दे, थोड़ा सा ब्लर्ड आए, राइट, लेकिन इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नोट्स का लिंक दिया हुआ है, नोट्स पीडीएफ प्रॉपरली अपलोडेड है, उस पीडीएफ को डाउनलोड करके आप उसको जूम करके या आप प्रॉपर ए फोर साइज में पीडीएफ दी हुई है उससे आप लोग इसको रीड आउट कर सकते हो, ठीक है। To all those students you can download the notes from the link given in the description below and you can read all of this out. Notes में आपको सब कुछ दिया हुआ है, even if this is not as clear to you in the screen, but फिर भी आप अपनी पीडीएफ को रेफर कर सकते हो, ठीक है। चलो देखो सर, अगर motor car owned by the employer है, अगर मोटर कार एम्प्लॉयर ने ओन की हुई है और इसकी रनिंग एंड मेंटेनेंस भी एम्प्लॉयर दे रहा है, रनिंग एंड मेंटेनेंस भी एम्प्लॉयर दे रहा है, तो देखो अगर मोटर कार प्राइवेट पर्पस के लिए यूज की जा रही है, एम्प्लॉय ने प्राइवेट पर्पस के लिए यूज की, तो what will be the value of taxable perquisite? Maintenance charges plus chauffeur salary, मतलब ड्राइवर की salary, plus 10% of the cost. 10% of the cost क्यों? क्योंकि ओनर ने दिया हुआ है, ठीक है। तो देखो मेंटेनेंस चार्जेस, शोफर सैलरी तो हमेशा कैपिटल, हमेशा टैक्सेबल होगी ही होगी अगर प्राइवेट पर्पस के लिए, ठीक है। मैं कहीं किसी कंपनी में नौकरी कर रहा हूं, राइट, मेरे को परक्विजिट मिली है, परक्विजिट मेरे को क्या मिली है, ड्राइवर भी मिला है, गाड़ी की मेंटेनेंस भी मिल रही है, तो वो गाड़ी की मेंटेनेंस अगर एम्प्लॉयर नहीं देता तो मैं करता तो टैक्स लगेगा, ड्राइवर अगर गाड़ी वो ओनर नहीं देता तो फिर मैं देता तो उस पर भी टैक्स लगता। तो मेंटेनेंस चार्जेस और शोफर सैलरी तो आएगा ही आएगा, प्लस क्योंकि ये ओन्ड बाय द एम्प्लॉयर है तो 10% ऑफ द कॉस्ट भी आ जाएगा, minus amount recovered from the employee. एकदम स्ट्रेट सिंपल लॉजिकल, एकदम लॉजिकल, ठीक है। साथ साथ धीरे धीरे पढ़ेंगे ना तो ये याद भी होगा। अगर आप अपने आप से इसको पढ़ने की कोशिश करोगे तो याद नहीं रहेगा और बहुत कंफ्यूजिंग होगा, कंफ्यूजिंग या डर लगेगा कि भाई साहब ये है क्या, ठीक है। तो ये तो हुआ कि अगर motor car owned by the employer है और running and maintenance charges employer दे रहा है और ये गाड़ी प्राइवेट पर्पस के लिए यूज की जा रही है, ठीक है। अच्छा दूसरी चीज, अगर ओन्ड बाय एम्प्लॉयर है, running and maintenance charges employee दे रहा है, तो रनिंग एंड मेंटेनेंस चार्जेस मतलब मैं मेंटेन भी कर रहा हूं और मैं ड्राइवर भी रख रहा हूं, तो फिर क्या सिर्फ गाड़ी का किराया दूंगा तो 10% ऑफ द कॉस्ट हो जाएगा, सिर्फ 10% of the cost taxable value हो जाएगी, ठीक है, ओनली 10% ऑफ द कॉस्ट। तो ये शोफर सैलरी मेंटेनेंस चार्जेस ये खत्म हो गए ना आपके, अब सिर्फ आपका 10% ऑफ द कॉस्ट बचा, राइट। अब देखो अगर गाड़ी ओन्ड बाय द एम्प्लॉयर है और partly private partly business purpose के लिए गाड़ी यूज की जा रही है, ठीक है, गाड़ी मेरे को मिली, मैं पार्टली प्राइवेट और पार्टली बिजनेस पर्पस के लिए गाड़ी को यूज कर रहा हूं, तो ऐसे केस में क्या होगा? ऐसे केस में अगर running and maintenance charges employer bear कर रहा है तो फिर अगर गाड़ी की क्यूबिक कैपेसिटी 1.6 लीटर से कम है, 1.6 लीटर्स से कम है यानी 1600 सीसी से कम है, तो फिर 1800 रुपीज पर मंथ प्लस 900 रुपए ड्राइवर की सैलरी।
ठीक है, अठारह सौ रुपए पर मंथ तो टैक्सेबल हो गई, और अगर ड्राइवर प्रोवाइड किया तो नौ सौ रुपए और टैक्सेबल हो जाएगा, राइट। अगर कैपेसिटी 1.6 से ज्यादा है तो चौबीस सौ रुपए प्लस नौ सौ रुपए ड्राइवर, ड्राइवर का नौ सौ रुपए सेम रहेगा। गाड़ी बड़ी हो जाने से ड्राइवर थोड़ी ज्यादा पैसा लेगा, ड्राइवर तो वही है गाड़ी चलाएगा तो ड्राइवर ज्यादा पैसा तो लेगा नहीं, तो नौ सौ रुपए पर मंथ ड्राइवर का यहां पर आपका टैक्सेबल हो जाएगा। और अगर छोटी गाड़ी है यानी 1.6 लीटर से कम है इसकी क्यूबिक कैपेसिटी तो 1800 rupees per month will be taxable, और अगर ज्यादा है तो 2400 rupees per month will be taxable. ठीक, ये तो तब अगर running and maintenance cost employer pay कर रहा है। ऑब्वियस सी बात है अगर running and maintenance cost employee pay करेगा तो वैल्यू ऑफ टैक्सेबल परक्विजिट कम होगी ना। तो आप देखो यहां पर क्या है, अगर क्यूबिक कैपेसिटी 1.6 लीटर से, से कम है तो 600 रुपीज पर मंथ, ये 1800 था, ये 600 रुपीज पर मंथ प्लस 900 रुपए इफ शोफर इज प्रोवाइडेड। ठीक है, अगर क्यूबिक कैपेसिटी 1.6 लीटर से ज्यादा है तो 900 रुपए प्लस 900 रुपए if chauffeur is provided, plus 900 रुपए इफ शोफर इज प्रोवाइडेड। ठीक है, मैं एक बार आपको फिर से बता दे रहा हूं, गाड़ी एम्प्लॉयर की खुद की है, गाड़ी जो है एम्प्लॉयर की खुद की है, आप प्राइवेट पर्पस के लिए यूज कर रहे हो। अगर आप प्राइवेट पर्पस के लिए यूज कर रहे हो तो आप 10% ऑफ द कॉस्ट पे करोगे, 10% ऑफ द कॉस्ट तो आपको पे करना ही करना है। अगर रनिंग एंड मेंटेनेंस एम्प्लॉयर दे रहा है तो वो रनिंग एंड मेंटेनेंस के चार्जेस भी आपके ऊपर टैक्सेबल हो जाएंगे। रनिंग एंड मेंटेनेंस चार्जेस में क्या आएगा, जो भी मेंटेनेंस चार्जेस होंगे प्लस शोफर की जो भी सैलरी होगी। ठीक है, तो जो भी मेंटेनेंस चार्जेस होंगे शोफर की सैलरी होगी। अगर हम प्राइवेट पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं और running and maintenance charges employer दे रहा है तो, अगर मैं प्राइवेट पर्पस के लिए यूज कर रहा हूँ, रनिंग एंड मेंटेनेंस चार्जेस मैं ही दे रहा हूँ, तो मैं सिर्फ 10% ऑफ द कॉस्ट देके खुश हो जाऊंगा, राइट। अब मैं प्राइवेट पर्पस के लिए यूज नहीं कर रहा, partly business partly private purpose के लिए यूज कर रहा हूँ। गाड़ी एम्प्लॉयर की है, रनिंग एंड मेंटेनेंस चार्जेस कौन दे रहा है, एम्प्लॉयर दे रहा है। ठीक है, तो रनिंग के लिए ड्राइवर देगा, वो ड्राइवर की नौ सौ रुपए सैलरी फिक्स है, ड्राइवर की नौ सौ रुपए सैलरी कहीं नहीं जा रही, चाहे छोटी गाड़ी हो चाहे बड़ी हो चाहे कुछ भी हो। अगर बिजनेस के लिए यूज कर रहा हूं तो ठीक है, ड्राइवर के लिए नौ सौ रुपए आपको वो करना होगा, नौ सौ रुपए पर टैक्स लगेगा। अब सुनो, अगर गाड़ी की कैपेसिटी 1.6 लीटर से कम है तो अठारह सौ अठारह सौ रुपए पर मंथ, और अगर गाड़ी की कैपेसिटी एक 1.6 लीटर से ज्यादा है तो चौबीस सौ रुपए पर मंथ। यही अगर आप खुद रिपेयर, वो रनिंग एंड मेंटेनेंस पे कर रहे हो तो फिर टैक्सेबल वैल्यू 600 और 900 हो जाती है, दैट्स इट। ठीक है, टैक्सेबल वैल्यू आपकी 600 और 900 हो जाती है। आगे देखते हैं, अगर ये गाड़ी एम्प्लॉयर ने हायर की हुई है, again very simple, instead of 10% of the cost, instead of 10% of the cost, hire charges paid by the employer, hire charges paid by the employer, बाकी सारा एकदम सेम, बाकी सारा एकदम सेम, सब कुछ एकदम वर्ड टू वर्ड सेम। ठीक है, और कहीं कोई चेंज नहीं है। पार्टली बिजनेस पार्टली पर्पस, ये देखो 1800 900, कैपेसिटी ज्यादा 2400 900। ठीक है, इधर maintain, maintain by the employee, तो यहां पर 600 और ये 900, यहीं पर तो था 600 900, 1800 2400, 1800 2400, 600 900, सेम।
राइट। सिर्फ फर्क कितना आएगा, अगर हायर्ड बाय एम्प्लॉयर है तो हायर्ड बाय एम्प्लॉयर में अगर प्राइवेट पर्पस के लिए यूज कर रहे हो तो आपको हायर चार्जेस देने होंगे instead of 10% of the cost. बाकी सब कुछ एग्जैक्टली सेम है, ठीक, डन। उसके बाद देखो, <clears throat> अगर ये गाड़ी एम्प्लॉय की है, अगर ये गाड़ी एम्प्लॉय की है तो obviously running and maintenance charges employer pay करेगा। अगर रनिंग एंड मेंटेनेंस चार्जेस भी एम्प्लॉय पे कर दे तो काहे की परक्विजिट हुई, गाड़ी भी मेरी, रनिंग एंड मेंटेनेंस चार्जेस भी मैं ही पे करूं तो काहे की परक्विजिट, राइट। परक्विजिट तो तभी होगी जब इसको एम्प्लॉयर पे करेगा। चलो अब अगर एम्प्लॉयर पे कर रहा है और मैं प्राइवेट पर्पस के लिए यूज कर रहा हूं तो हम देखेंगे कि अमाउंट कितना इनकर कर रहा है employer, running and maintenance charges के लिए अमाउंट कितना इनकर कर रहा है वो, और मुझसे कितना रिकवर कर रहा है, तो दिस माइनस दिस, ठीक। अगर पार्टली बिजनेस पार्टली प्राइवेट है, अगर पार्टली बिजनेस पार्टली प्राइवेट है तो देखो ये दोनों चीजें, ये दोनों चीजें एकदम कॉमन रहेंगी, ये दोनों चीजें एकदम कॉमन रहेंगी। देखो अगर गाड़ी एम्प्लॉयर की होती है, अगर गाड़ी एम्प्लॉयर की होती तो फिर इतना टैक्स लगता ना, अगर गाड़ी एम्प्लॉयर की होती तो इतना टैक्स लगता, कितना टैक्स लगता, अठारह सौ रुपए पर मंथ और प्लस नौ सौ रुपए ड्राइवर का, इधर चौबीस सौ रुपए पर मंथ और नौ सौ रुपए ड्राइवर का। इधर देखो अगर गाड़ी की कैपेसिटी 1.6 से कम है, running and maintenance charges employer pay कर रहा है, तो हम देखेंगे कि एम्प्लॉयर ने कितना पे किया, एम्प्लॉयर ने कितना पे किया। लेकिन अब यहां पर अठारह सौ रुपए हम टैक्सेबल नहीं करेंगे, यहां पर तो अठारह सौ रुपए ही टैक्सेबल हो रहा था ना, यहां पर अठारह सौ रुपए टैक्सेबल हो रहा था जब running and maintenance charges were made by employer और गाड़ी एम्प्लॉयर ने हायर की हुई थी। यहां पर हम क्या करेंगे, amount incurred by employer minus अठारह सौ रुपए पर मंथ प्लस नौ सौ रुपए if the chauffeur is, if the chauffeur is employed. और अगर कैपेसिटी 1.6 से ज्यादा है तो amount incurred by employer minus two thousand four hundred rupees per month plus नौ सौ रुपए अगर chauffeur is, chauffeur is provided, ठीक है। तो बेसिकली ये अठारह सौ रुपए और ये चौबीस सौ रुपए यहां से माइनस किया गया है, ये अठारह सौ रुपए और ये चौबीस सौ रुपए यहां से माइनस किया गया है। क्यों माइनस किया गया है? क्योंकि जितना भी अमाउंट एम्प्लॉयर इनकर कर रहा है उस पर हम टैक्स दे रहे हैं ना, तो जितना एम्प्लॉयर, जितना अमाउंट एम्प्लॉयर इनकर कर रहा है उस पर भी हम टैक्स दें और ये अठारह सौ चौबीस सौ पर भी एक्ट दें, टैक्स दें, तो ये तो बहुत नाइंसाफी है, तो ये नहीं चलेगा। अच्छा अब सुनो, if the employee claims, if the employee claims, ये अभी आपको दिखेगा नहीं, नोट्स में देख लेना जितने भी लोगों ने अभी अभी ज्वाइन किया है, ठीक है। If the employee claims that the car was used wholly for official purposes and he incurred higher expenditure, he may claim for such higher amount. ठीक है, अगर एम्प्लॉय ये क्लेम करता है कि गाड़ी जो है मेरी वो मैंने प्योरली ऑफिशियल पर्पसेस के लिए यूज की और मेरा खर्चा वाकई बहुत ज्यादा हो गया, तो एम्प्लॉय वो क्लेम कर सकता है अगर दो कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए तो। कौन कौन सी दो कंडीशंस? पहली कंडीशन, एम्प्लॉयर जो है उसका, he should have maintained the full details of journey undertaken for official purpose, including the date of journey, designation, mileage and expenditure incurred thereon. तो ड्राइव जो, जो ओनर है, एम्प्लॉयर है, उसको ये सारी की सारी डिटेल्स, अ, नोट करके रखनी होगी। And the employer gives a certificate to the effect that the claimed expenditure was spent wholly and exclusively for the official purposes. और एम्प्लॉयर ये डिक्लेरेशन दे कि हाँ जो एम्प्लॉय कह रहा है वो एकदम सही कह रहा है और ये सारा का सारा पैसा, ये सारा का सारा खर्चा होली ऑफिशियल पर्पस के लिए ही हुआ था। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जा रही हैं तो फिर ज्यादा का एग्जेम्पशन भी क्लेम कर सकता है एम्प्लॉई, राइट। अदर कन्वेंस, अगर अदर कन्वेंस है, मोटर कार वाली बात तो हो गई, मोटर कार में तीनों केसेस हो गए हमारे, owned by employer, hired by employer, owned by employee, right. अभी अदर कन्वेंस में देखते हैं। अदर कन्वेंस अगर ओन्ड बाय एम्प्लॉई है लेकिन इसके running and maintenance charges employer दे रहा है और हम प्राइवेट पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं, तो जितना भी इनकर्ड अमाउंट इनकर कर रहा है एम्प्लॉयर माइनस जितना हमसे रिकवर कर रहा है, तो वो हमारा टैक्सेबल हो जाएगा। और अगर पार्टली बिजनेस पार्टली पर्पस है तो फिर amount incurred by employer minus नौ सौ रुपए पर मंथ, माइनस नौ सौ रुपए पर मंथ, ये हमारी टैक्सेबल वैल्यू हो जाएगी। और ये वाला पॉइंट एकदम सेम है कि अगर एम्प्लॉय कहता है कि नहीं नहीं पूरा होली ऑफिशियल पर्पस के लिए यूज किया था और, अ, अ, जो खर्चा है वो बहुत ज्यादा आया था, तो फिर अगर दो कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं, पहला कि एम्प्लॉयर ने उसकी पूरी सारी ट्रिप की डिटेल्स मेंटेन करके रखी हुई है और एम्प्लॉयर इस इफेक्ट में स-, डिक्लेरेशन देता है कि हाँ जो भी ये कह रहा है वो एकदम सही है, ऑफिशियल पर्पसेस के लिए ही खर्चा हुआ था, तो फिर वो हायर एग्जेम्पशन क्लेम कर सकता है। ठीक है, आइए सर नोट्स देखते हैं। If the conveyance is used wholly and exclusively for the purpose of business, then it will be fully exempt because then it won't be a perquisite. ठीक है, अगर पूरी की पूरी तरह से आपने बिजनेस के लिए यूज किया तब काहे की परक्विजिट हुई, राइट। गाड़ी दी हुई है सिर्फ ऑफिस का काम करोगे, घर के लिए नहीं दी हुई है, तो it won't be a perquisite. If more than one car is provided to the employee, not wholly for official purpose, then one of those cars will be treated for private purpose and the other car will be treated for partly official and partly private purposes. Employee को दो दो कार्स दे दी तो एक कार को, अ, होली प्राइवेट पर्पस के लिए मानेंगे और दूसरे को partly private partly office. The perquisite is valued for each calendar month. Calendar month is the month starting from any particular date of a month but ending on a date immediately preceding the corresponding date of the new month. For example, 21st September से लेकर 20th October is a calendar month. तो जो परक्विजिट होती है वो कैलेंडर मंथ के बेसिस पर कैलकुलेट की जाती है। ठीक है, कैलेंडर मंथ कैसे, जैसे आज की डेट क्या है, आज 27 जनवरी है, ठीक है, मैं पता नहीं कौन सी डेट है आज क्योंकि मैं जिस दिन रिकॉर्ड कर रहा हूं मैंने पहले रिकॉर्ड किया हुआ है क्योंकि मैं शहर में हूं नहीं, ठीक है, तो आज जो भी डेट है, राइट, तो मैं जिस दिन रिकॉर्ड कर रहा हूं मैं उस दिन का बता देता हूं। तो जिस दिन मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं उस दिन 23 जनवरी है, ठीक है, आप जिस दिन देख रहे हो 27 जनवरी होगी, जो भी 27 से 28 जनवरी, नहीं 27 जनवरी है, हाँ 27 जनवरी है, 27 जनवरी को देख रहे हो आप ये वाला session, ठीक है। तो अब आज 27 जनवरी है, तो अब 27 जनवरी से 26 फरवरी एक कैलेंडर मंथ पूरा हो जाएगा, 26 फरवरी में एक कैलेंडर मंथ पूरा हो जाएगा। आओ देखो, If the car is used for commuting between office and residence, then it shall be considered as official use. तो घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, तो इसको ऑफिशियल यूज माना जाएगा। यस सर, चलो सर क्वेश्चन देखते हैं। तो नवंबर 2004 में यह सवाल आया था, 4 मार्क्स का। Let's look at this question now. Mr. A is provided with two cars to be used for official and personal work by his employer ABC Limited. The following information is available from the company records. Cost of car, पहली वाली की 6 लाख, दूसरी वाली की 4 lakh. Running and maintenance borne by the company चालीस अस्सी और, अ, चालीस आठ सौ और अट्ठाईस हजार। Salary of the driver borne by the company चौबीस हजार, चौबीस हजार। The taxable monetary emoluments of Mr. A are 90,000 rupees. Compute the taxable perk in respect of cars on the assumption that car 2 is used exclusively for personal purposes by A. Car 2 जो है वो सिर्फ पर्सनल पर्पसेस के लिए यूज की गई है। ठीक है, आओ सर देखते हैं। The perquisite in respect of motor car will be taxable in the hands of Mr. A as he is a specified employee. अभी specified employee क्या होता है वो हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया है, पर अभी थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे उसको। ठीक है, Since in the question it is specifically mentioned that car 2 is used for private purposes, therefore car 1 shall be taken as used for partly official and partly personal purposes, right? अभी दो कार्स इसको प्रोवाइड की गई हैं। कार 1 partly official, partly per-, uh, personal purpose के लिए, क्यूबिक कैपेसिटी मेंशन नहीं है, तो हम अज्यूम कर रहे हैं कि क्यूबिक कैपेसिटी उसकी 1.6 से ज्यादा होगी। ठीक है, क्यूबिक कैपेसिटी अगर 1.6 लीटर से ज्यादा है, पार्टली ऑफिशियल पार्टली खुद के लिए, और एम्प्लॉयर ने गाड़ी दी है, एम्प्लॉयर ने गाड़ी दी है तो <clears throat> क्या होगा, 1.6 लीटर से ज्यादा होगा तो 2400 रुपए पर मंथ प्लस 900 रुपए पर मंथ ड्राइवर की सैलरी, तो 2400 रुपए पर मंथ प्लस 900 रुपए पर मंथ ड्राइवर की सैलरी 12 महीने के लिए, तो 2400 प्लस 900 इंटू 12 कितना आता है, 39,600 रुपीज आता है, ठीक है, 39,600 रुपीज आ जाता है, 39,600 रुपीज ये आपका निकल कर आ जाता है। कार 2 जो है वो पर्सनल यूज के लिए है, पर्सनल यूज के लिए अगर है तो जितना भी चार्जेस वो एम्प्लॉयर बेयर करेगा वो माइनस जितना हमसे रिकवर किया होगा। ठीक है, तो देखो <clears throat> maintenance charges borne by the company 28,000, maintenance charges borne by the company 28,000। Chauffeur की सैलरी कितनी है, शोफर की सैलरी 24,000, शोफर की सैलरी आपकी 24,000 आ जाती है, 24,000 आ जाती है। ठीक है, और ये कंपनी की ओन्ड गाड़ियाँ हैं या कंपनी ने किराए पर ली हुई हैं, ये कहीं पर लिखा नहीं है कि कंपनी की ओन्ड गाड़ियाँ ये कंपनी ने किराए पर ली हुई हैं, पर यहाँ पर कोई किराए वाला अमाउंट भी नहीं दिया है, तो हम मान लेंगे कि कंपनी की ओन्ड गाड़ी, अच्छा ये है तो कॉस्ट ऑफ कार दिया हुआ है, कॉस्ट ऑफ कार दिया हुआ है, कॉस्ट ऑफ कार दिया हुआ है मतलब कंपनी की खुद की गाड़ी है, नहीं तो कंपनी को कॉस्ट बताएगी क्यों। तो 4 लाख रुपए का 10%, 4 लाख का 10% 40,000 ये आपका हो गया है। ये सब आप टोटल कर दोगे तो 28,000 प्लस 24,000 प्लस 40,000 ये आता है 92,000 रुपीज।
92,000 रुपीज। और टैक्सेबल वैल्यू आपके हाथ में कितनी आएगी? Plus 39,600, this is 1,31,600, 1,31,600 rupees. ये आपका टैक्सेबल वैल्यू निकल कर आ जाती है। आई एम श्योर आप सबको समझ में आ गया। बोलो फॉरएवर, बोलो फॉरएवर। ठीक है, चलो सर आगे चलते हैं। स्वीपर, गार्डनर, वॉचमैन या पर्सनल अटेंडेंट। तो देखो, if any sweeper, gardener, watchman or personal attendant is provided to an employee or any of his household member, then the value of perquisite shall be salary paid or payable to such person, जितना कंपनी उसको पे कर रही है, minus the amount recovered from the employee. Obviously common sense. Gas, electricity और water facility, gas, electricity, water facility, इसमें क्या हो जाता है, आओ फटाफट से देखते हैं। So if these things are supplied by the employer from his own sources, value of perquisite will be manufacturing cost per unit into number of units consumed by the employee, right? अगर खुद वो बिजली का काम कर रही है, कंपनी जो है वो खुद बिजली का काम कर रही है, तो पर यूनिट इलेक्ट्रिसिटी बनाने में उसको कितना, अ, कॉस्ट लगता है? तो manufacturing cost per unit into number of units consumed by the employee, एकदम fairly obvious. If these things are supplied by the employer from outside agencies, value of perquisite will be the higher charges paid to such agencies. जितना भी किराया पे किया गया वो आपकी value of taxable perquisite आ जाएगी। If any amount is recovered from the employee, the same shall be reduced to arrive at the taxable value if any. तो ये तो हम लोगों को पता ही है। <clears throat> नेक्स्ट, फ्री और कंसेशनल एजुकेशनल फैसिलिटी। अब देखो ये कमाल की बात, फ्री या कंसेशनल एजुकेशनल फैसिलिटी। हम लोगों ने कल अलाउंसेस में क्या देखा था? हम लोगों ने कल अलाउंसेस में एजुकेशन अलाउंस देखा था, जिसमें आपको 100 रुपए पर मंथ पर चाइल्ड अलाउड था। हॉस्टल अलाउंस देखा था, 300 रुपए पर मंथ पर चाइल्ड अलाउड था, right, as an, as a deduction, as an exemption, right. यहां पर अब आपको एजुकेशन के लिए कोई पैसा नहीं दिया जा रहा है, यहां पर आपको पढ़ा दिया जा रहा है, ठीक है, एजुकेशनल फैसिलिटी आपको दी जा रही है। आओ देखते हैं वैल्यू ऑफ परक्विजिट होगा क्या। Actual expenditure incurred by the employer if employer incurs cost of education. Value of perquisite cost of such education in a similar institution in or near the locality if the educational institution is owned and maintained by the employer or free educational facilities provided in any other institution by reason of his employment with that employer. आओ इसको पहले समझते हैं। यहां पर सिंपल बोला गया है कि अगर, अगर मैं एम्प्लॉयर हूं, ठीक है, और सपोज आप एम्प्लॉई हो, आपके बच्चे को मैं स्कूल में दाखिला करवा देता हूं, ठीक है, और आपके बच्चे की स्कूल की फीस मैं पे कर रहा हूं, तो जितनी भी फीस मैं पे कर रहा हूं वो एक तरह से आपकी सैलरी हो गई, वो आपके लिए टैक्सेबल अमाउंट हो जाएगा। उसके लिए अगर मैं आपसे थोड़ी बहुत कुछ पैसा ले रहा हूं तो उतना माइनस कर देंगे और वो आपके लिए टैक्सेबल अमाउंट हो जाएगा। लेकिन अगर मेरा खुद का स्कूल है तो अगर मेरा खुद का स्कूल है तो फिर क्या हो जाएगा, तब फिर मुझे उस बच्चे की स्कूल थोड़ी फीस, फीस थोड़ी देनी पड़ेगी। तो फिर हम देखेंगे, तो फिर हम देखेंगे कि सिमिलर स्कूल्स में फीस क्या है और वही आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा, राइट। तो value of perquisite will be cost of such education in a similar institution in और near the locality if the educational institution is owned and maintained by the employer, या फिर free educational facilities provided in any other institution by reason of his employment with that employer. हो सकता है आपका एम्प्लॉयर किसी और के यहां पर एम्प्लॉयड हो, राइट, तो उसका, उसकी वजह से किसी free educational, uh, free educational facility आपको प्रोवाइड की जा रही है, तो जो भी सिमिलर, uh, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है वहां पर जो भी फीस लगती है सिमिलर क्वालिफिकेशन के लिए वो आपके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगी। The perquisite is exempt if, इस परक्विजिट पर कोई टैक्स नहीं लगेगा अगर free educational facilities provided to the children of the employee. अगर बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है तो कोई टैक्स नहीं लगेगा। अरे सर तो ऊपर वाली टैक्स क्या था, यहां पर क्या लिखा है, फ्री और कंसेशनल एजुकेशनल फैसिलिटी। कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस अपनी एम्प्लॉईज के लिए भी एजुकेशनल फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं, उनको फोर्स कर, उनको मतलब पुश करते हैं कि आप ये ट्रेनिंग प्रोग्राम्स अटेंड करो, आप ये पढ़ लिख लो, आप ऐसा कुछ करो। अगर बच्चों के लिए तो टैक्स फ्री है ये, ठीक है, लेकिन अगर खुद के लिए है, अगर आप एम्प्लॉई को पढ़वा रहे हो तो फिर ये टैक्स लग जाएगा। तो देखो, the perquisite is exempt if free educational facilities provided to the children of the employee and cost of education is up to 1000 rupees per month per child. तो यहां पर एटलीस्ट एजुकेशनल फैसिलिटी में 1000 रुपए पर मंथ पर चाइल्ड तो किया, राइट। और यहां पर क्या लिखा हुआ है, otherwise it is fully taxable, right. तो एजुकेशन अलाउंस में क्या था, 100 रुपए per month per child for maximum for 2 children, 100 रुपए per month per child maximum for 2 children आपका एग्जेम्प्ट होता था, बाकी सारा टैक्सेबल हो जाता था। यहां फ्री एजुकेशनल फैसिलिटी में क्या होता है, फ्री एजुकेशनल फैसिलिटी अगर एम्प्लॉई के लिए दी जा रही है या किसी और मेंबर के लिए दी जा रही है तो फिर उसमें इस तरह से टैक्स होगा कि अगर आप खुद के इंस्टीट्यूशन में करवा रहे हो तो सिमिलर इंस्टीट्यूशन का, अगर आप किसी और इंस्टीट्यूशन में करवा रहे हो क्योंकि आप एम्प्लॉयड हो तो फिर आप, अ, उसी सिमिलर इंस्टीट्यूशन का, नहीं तो अगर आपने कहीं पर भी एम्प्लॉयमेंट के लिए खर्चा, कहीं पर भी एजुकेशन के लिए खर्चा क्लेम, अ, खर्चा किया तो फिर उतना जितना भी खर्चा एम्प्लॉयर क्लेम, अ, एम्प्लॉयर कर रहा है उतना एम्प्लॉय के हाथ में टैक्सेबल हो जाता है। Any amount paid or recovered from the employee shall be reduced from the value of perquisite. Obviously, common sense. आओ सर ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। Vidya Bhavan is owned by ABC Limited. Sri Ramesh is an employee of ABC Limited drawing salary of 2 lakh rupees and his following family members are studying in the said school. ठीक है, तो विद्या भवन एक स्कूल है जो कि ABC Limited employee, uh, ABC Limited का स्कूल है, ठीक है, owned by ABC Limited. Shri Ramesh जो है इस कंपनी में काम करता है।
दो लाख रुपए साल की सैलरी लेता है और following following members, family members are studying in the said school. Find out the taxable value of perquisite. आओ देखते हैं particulars. Cost of education in a similar institution. Rahul son of Ramesh, Rahul जो है वो सन ऑफ रमेश है, तो पैंतीस सौ रुपए पर मंथ, पैंतीस सौ रुपए पर मंथ बच्चे के लिए, तो एक हजार रुपए पर मंथ तक एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर टैक्सेबल है, ठीक है। Kajri the daughter of Ramesh one thousand eight hundred rupees per month, तो बच्चों के लिए, तो ह-, बच्चों के लिए हजार रुपए पर मंथ तक एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर टैक्सेबल है, तो आठ सौ रुपए पर मंथ कजरी का टैक्सेबल हो जाएगा और ढाई हजार रुपए पर मंथ राहुल का टैक्सेबल हो जाएगा। फिर अमाउंट चार्ज फ्रॉम रमेश ढाई हजार रुपए पर मंथ, अच्छा तो राहुल का तो फ्री हो गया, <clears throat> राहुल का तो फ्री हो गया। राहुल का फ्री क्यों हो गया? क्योंकि साढ़े तीन हजार पर मंथ, इसमें टैक्सेबल आएगा कितना, हजार रुपए को छोड़ के आएगा, मतलब ढाई हजार रुपए पर मंथ टैक्सेबल आएगा, और ढाई हजार रुपए ये एम्प्लॉय, एम्प्लॉय से ले ले रहा है, तो ढाई हजार माइनस ढाई हजार जीरो रुपीज पर मंथ। कजरी का आठ सौ रुपए पर मंथ टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है, कजरी का आठ सौ रुपए पर मंथ टैक्सेबल हो जाएगा, या फिर अ, कजरी का daughter of Ramesh, Rahul son of Ramesh, चलो देखते हैं। The perquisite in respect of education facility is exempt if it is up to one thousand rupees per month. If the value of, uh, value exceeds one thousand rupees per month, then the entire amount is taxable. अच्छा, sorry, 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 sorry. Entire amount is taxable. सिर्फ आठ हजार नहीं, entire amount. यहाँ लिखा तो था. Otherwise it is fully taxable. Otherwise it is fully taxable. तो अगर हजार रुपए तक है तब तो ठीक है, otherwise it is fully taxable. ठीक है, तो यहां पर भी ये नहीं होगा, three thousand five hundred rupees fully taxable हो जाएगा। यहां पर three thousand five hundred rupees fully taxable हो जाएगा, और थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड में से जब हम माइनस करेंगे ढाई हजार रुपए, तब आएगा ये आपका एक हजार रुपए पर मंथ, तब आएगा ये आपका एक हजार रुपए पर मंथ। रुको मैं आपको दोबारा समझा देता हूं ये वाली चीज, ठीक है। इसमें थोड़ा सा यहां पर मैं गड़बड़ा गया था, कोई बात नहीं, होता रहता है। आइए अब हम लोग इसको दोबारा देखते हैं। बच्चों के लिए वन थाउजेंड रुपीज पर मंथ तक का अगर आप खर्चा कर रहे हो तब तो एग्जेम्प्ट है। वन थाउजेंड रुपीज पर मंथ से ज्यादा का खर्चा अगर आपका एम्प्लॉयर कर रहा है तो फिर वो फुल्ली टैक्सेबल हो जाता है। रमेश के केस में अगर हम लोग, सॉरी राहुल के केस में अगर हम देखें तो साढ़े तीन हजार रुपए पर मंथ की कॉस्ट ऑफ एजुकेशन है, हजार रुपए से ऊपर हो गया, फुल्ली टैक्सेबल हो गया। फुल्ली टैक्सेबल में से माइनस क्या करोगे, माइनस करोगे जितना पैसा आप एम्प्लॉई से रिकवर कर रहे हो, एम्प्लॉई से रिकवर कर रहे हो कितना, ढाई हजार रुपए। तो साढ़े तीन हजार माइनस ढाई हजार, साढ़े तीन हजार माइनस ढाई हजार कितना आया, ये आ गया एक हजार रुपए। और अब ये क्योंकि एक हजार के अंदर आ गया इसलिए कोई टैक्स नहीं लगेगा। अब ये क्योंकि एक हजार के अंदर आ गया इस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। तो देखो, Further, if the value of concessional facility is up to one thousand rupees per month, it will also be exempt. In case of Rahul, the value of perquisite shall be three thousand five hundred minus two thousand five hundred, that is one thousand rupees per month. As the value of perquisite doesn't exceed one thousand five, uh, one thousand rupees per month, the perquisite shall not be taxable. Perquisite अगर एक हजार से ऊपर नहीं जा रही है <clears throat> तो फिर वो टैक्सेबल नहीं होगी। परक्विजिट अगर एक हजार से ऊपर गई तो परक्विजिट की वैल्यू पूरी की पूरी टैक्सेबल हो जाएगी। कजरी के केस में परक्विजिट की वैल्यू 1000 से ऊपर चली गई क्योंकि कुछ रिकवर तो किया नहीं, ठीक है। मान लो यहां पर 800 रुपए रिकवर कर लेता तो, अगर यहां पर 800 रुपए रिकवर कर लेता तो 1000 रुपए हो जाता और फिर वो एग्जेम्प्ट हो जाता, लेकिन कजरी के केस में पूरा का पूरा 1800 टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। कजरी के केस में पूरा का पूरा 1800 टैक्सेबल हो जाएगा। I am sure ये वाली बात आप सब समझ में आ गई। बोलो निश्चय फॉरएवर, बोलो निश्चय फॉरएवर, ठीक है सर। आइए, transport facility to the employees of transport undertaking, ठीक है, इसको हम लोग एक बार देखते हैं। तो if any transport facility is provided by an employer carrying transport business of carrying goods और passengers to his employee in in a conveyance owned, leased और made available by some arrangement, then taxable value will be what? Taxable value will be amount charged from general public from such facility minus amount recovered from the employee if any. Exception, exemption क्या है? This rule shall not apply to employees on an airline or the railways. आओ इसको समझते हैं। <clears throat> तो जैसे कई सारी कंपनीज क्या करती हैं कि टू एंड फ्रो के लिए ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी है वो कंपनीज खुद प्रोवाइड करती हैं, कैब नंबर्स अलॉट हो जाते हैं, तो फिर शाम को जब आप जाने वाली बारी आती है तो उस कैब नंबर में आप जाकर बैठ जाते हो और वो गाड़ी आपको घर पहुंचा देती है, राइट। तो देखो यही वाली चीज है, if transport facility is provided by an employer carrying transport business, ठीक है, लेकिन ये बिजनेस किसका होना चाहिए? ट्रांसपोर्ट बिजनेस का होना चाहिए। अगर कोई आईटी कंपनी आपको ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है तो नहीं। ट्रांसपोर्ट बिजनेस करने वाली कंपनी अगर कोई अपने एम्प्लॉई को <clears throat> ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है to his employee in a conveyance owned, leased और made available by some arrangement, किसी भी तरह से, चाहे वो कन्वेंस खुद से ओन्ड हो, चाहे किराए पर हो, चाहे किसी भी तरह से हो, तो फिर टैक्सेबल वैल्यू कितनी होगी? Amount charge from general public for such facility minus amount recovered from the employee if any. तो टैक्सेबल वैल्यू वही हो जाएगी जो बाकी लोगों से चार्ज किया जाता है, ठीक है। आपको तो कंसेशन में मिल जाएगा ना, लेकिन टैक्सेबल वैल्यू वही हो जाएगी जो जनरल पब्लिक से चार्ज किया जाता है, और आपसे जितना भी रिकवर किया जाएगा उसको माइनस कर दिया जाएगा। Exemption, this rule shall not apply to employees of airline और द रेलवेज। अब आ जाओ नेक्स्ट है taxation of employee stock option plans, ESOPs या स्वेट इक्विटी शेयर्स। अब देखो ये एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान्स होते क्या हैं? एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान्स ये होते हैं कि जैसे सपोज मैं अभी अनअकैडमी में काम कर रहा हूं, राइट, अनअकैडमी वाले खुश हो गए कि यार Nishant Kumar तो बड़ा अच्छा काम कर रहा है। अब फिर मैंने कहा कि मैं लेकिन छोड़ के कभी भी जा सकता हूं, तो अनअकैडमी वाले कहेंगे, चाहेंगे कि मैं अनअकैडमी के पास रुक जाऊं। तो अब एम्प्लॉयर क्या करता है, अपने एम्प्लॉय को एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान देता है। इसका मतलब ये होता है एम्प्लॉयर जो है वो अपने एम्प्लॉय से कहता है कि तुम अगर चार साल और रुक गए ना, चार साल और रुक गए तो आज की वैल्यू के तुम्हें तीस लाख के शेयर्स हम चार साल बाद दे देंगे। मतलब आज शेयर्स अगर तीस लाख रुपए के हैं, आज की वैल्यू तीस लाख रुपए और आज पर शेयर का प्राइस सपोज सौ रुपए, तो तीस लाख डिवाइडेड बाय सौ कितना आता है? तीस लाख डिवाइडेड बाई सौ कितना आता है? तीस लाख डिवाइडेड बाई सौ आता है आपका थर्टी थाउजेंड। तो एम्प्लॉयर ने मेरे को प्रॉमिस किया, एम्प्लॉयर ने मेरे को प्रॉमिस किया कि अगर आप चार साल रुक जाते हो तो चार साल बाद हम आपको अपनी कंपनी के थर्टी थाउजेंड शेयर्स दे देंगे, हम आपको अपनी कंपनी के थर्टी थाउजेंड शेयर्स दे देंगे। ये एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉई से प्रॉमिस कर लिया, राइट। अब एम्प्लॉई चाहे तो इस ऑप्शन को एक्सरसाइज कर सकता है और वो रुक जाता है। तो अब ये जो ये इस चीज को बोलते हैं employee stock option plans, right. अब ये कैसे टैक्सेबल होता है, आओ देखते हैं। तो employee stock option plan is an incentive scheme by the employers to retain employees for a longer duration. In the scheme, employees are given option to purchase stocks of the company valued at today's value after a certain period of time with the condition that employee continues to stay employed in the company. Right? तो कई बार ये शेयर्स फ्री में देते हैं, जैसे मैंने अभी आपको जब समझाया तो मैंने कहा तीस हजार शेयर्स आपको फ्री में दे देंगे, चार साल बाद आपको तीस हजार शेयर्स फ्री में दे देंगे। कई बार ये भी होता है कि आप सस्ती वाली वैल्यू पर, सपोज आज ही की वैल्यू पर आपको चार साल बाद भी शेयर्स हम दे देंगे, ठीक है। तो आज सौ रुपए, चार साल बाद हो सकता है इसकी वैल्यू ढाई सौ हो जाए, लेकिन मेरे को सौ रुपए पे ही शेयर्स मिल जाएंगे। आगे देखो, स्वेट इक्विटी शेयर्स क्या होता है? तो sweat equity shares means equity shares issued by company to its employees और directors at a discount और for consideration other than cash for providing know how और making available rights in the nature of intellectual property rights और value additions by whatever name called. तो बेसिकली जो अपने हाई लेवल के एम्प्लॉइज होते हैं उनको स्वेट इक्विटी शेयर्स दिया जाता है डिस्काउंट पर, चाहे वो हाई लेवल एम्प्लॉई हो चाहे वो हाई लेवल डायरेक्टर हो, जो आपको कुछ टेक्निकल नो how वगैरह प्रोवाइड कर पा रहा है, अपना दिमाग दे पा रहा है आपके बिजनेस में, तो उसको आप स्वेट इक्विटी शेयर्स दे देते हो। Taxability of ESOPs या sweat equity shares arises when they are allotted or transferred directly or indirectly by the employer or former employer. ठीक है, तो अब देखो, अगर आज अनअकैडमी मुझसे कहती है कि Nishant Kumar तुम चार साल के लिए यहां पर रुक जाओ और चार साल बाद हम तुम्हें तीस हजार शेयर्स दे देंगे, तो अब मेरे को एक बात बताओ, क्या आज ही इस पर सरकार टैक्स भी लेने आ जाएगी? नहीं, मेरे को मिलने तो दो पहले तीस हजार शेयर्स, देखने तो दो कि वो कितनी वैल्यू के शेयर्स मिले, उसके बाद मैं टैक्स दूंगा ना उसको उस पर। तो यहां पर यही लिखा हुआ है कि ये एम्प्लॉई स्टॉक ऑप्शन प्लान्स जो होते हैं या ये जो स्वेट इक्विटी शेयर्स होते हैं, इन पर टैक्सेबिलिटी तब अराइज होती है जब ये अलॉट किए जाते हैं। अभी तो अलॉट ही नहीं हुए, अभी तो सिर्फ प्रॉमिस हुआ है, तो अलॉट होने दो पहले। चलो आ जाओ, कैसे किया जाता है? तो fair market value determined as per prescribed method of the security of sweat equity shares on the date on which the option is exercised by the assessee या एम्प्लॉय। तो उस दिन की फेयर मार्केट वैल्यू, आज सुनो, अगर मैंने आज एक्सरसाइज किया, मैंने कहा चलो ठीक है मेरे को आज तीस हजार शेयर्स चाहिए, आज मार्केट में वैल्यू है ढाई सौ रुपए की, मार्केट में वैल्यू है ढाई सौ रुपए की, मैं एक्सरसाइज करूंगा तो मैं कितने में खरीदूंगा? मैं छह सौ रुपए में खरीदूंगा। तो परक्विजिट वाला पोर्शन कितना हुआ? परक्विजिट वाला पोर्शन ही तो टैक्सेबल होगा। परक्विजिट वाला पोर्शन कितना हुआ? डेढ़ सौ हो गया। सिंपल बात है ये, ठीक है। अनअकैडमी ने मुझसे कहा चार साल बाद, अनअकैडमी ने सपोज एग्जांपल लो, चार साल पहले अनअकैडमी ने मुझसे कहा था तीस हजार शेयर्स देंगे, <clears throat> चार साल पहले सौ रुपए का शेयर था, ठीक है। अनअकैडमी ने मुझसे कहा कि चार साल बाद सौ रुपए में खरीद लेना तीस हजार शेयर्स। मैंने कहा ठीक है। अब आज क्या हुआ, तीस हजार शेयर्स में खरीदने के लिए गया, तीस हजार शेयर्स में सौ रुपए में खरीदूँगा, सौ रुपए पर शेयर पे खरीदूँगा। मार्केट में प्राइस चल रहा है ढाई सौ रुपए पर शेयर, तो मुझे तो डेढ़ सौ रुपए पर शेयर का फायदा हो रहा है ना, वही तो परक्विजिट है। तो देखो, fair market value determined as per the prescribed method of the security or sweat equity shares on the date on which the option is exercised by the assessee या employee. ये आ गया fair market value ढाई सौ less amount actually paid by or recovered from assessee in respect of such security or shares, तो सौ रुपए। ये आपका क्या निकल कर आ जाता है, वैल्यू ऑफ सच सिक्योरिटी और स्वेट इक्विटी शेयर्स, ये आपका निकल कर आ जाएगा डेढ़ सौ, ठीक है। Deferment of taxability in case of ESOP allotted to employee of eligible startup. अच्छा, अब ये एलिजिबल स्टार्टअप के केस में क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ जल्दी से। स्टार्टअप्स के केस में ईसॉप्स मिल गए, अलॉटमेंट तो हुआ नहीं, तो एलिजिबल स्टार्टअप अगर कोई है, अब कौन से स्टार्टअप को एलिजिबल स्टार्टअप बोलेंगे वो एक अलग कहानी है, ठीक है, उसके बारे में कभी और बात करेंगे। इधर देखो, तो ये वाले जो स्टार्टअप्स होते हैं ना, उनसे अगर हमें ईसॉप्स वगैरह मिलते हैं तो उस पर टैक्सेबिलिटी तुरंत नहीं दी जाती, थोड़े डिले करके दी जाती है, उस पर टैक्सेबिलिटी डिलेड करके अराइज होती है, तभी डेफरमेंट ऑफ टैक्सेबिलिटी इसको बोला जा रहा है। आओ देखते हैं कैसे होता है ये। Deferment of taxability in case of in case of ESOP allotted to employee of eligible startup. देखो, if the shares are allotted by a startup under section 80 IAC, the tax or interest on such income shall be payable within 14 days of the earliest of the following. 14 days of the earliest of the following. क्या है देखो, after the expiry of 48 months from the end of the relevant assessment year or from the date of sale of such specified security or sweat equity shares by the assessee or from the date of the assessee ceasing to be the employee of the employer who allotted or transferred to him such specified security or sweat equity share. देखो नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली तो जिस दिन मैंने अपना ऑप्शन एक्सरसाइज किया, नॉर्मली जिस दिन मैंने अपना ऑप्शन एक्सरसाइज कर दिया उस दिन टैक्सेबिलिटी अराइज हो जाती है। लेकिन अगर मैं एलिजिबल स्टार्टअप का पार्ट हूँ, अगर मैं एलिजिबल स्टार्टअप का पार्ट हूँ तो फिर क्या होता है, मुझे 14 दिन के अंदर अंदर टैक्स टैक्स पे करना होगा। 14 दिन कहाँ से काउंट किए जाएँगे, from the earliest of the following, ठीक, 48 months from the end of the relevant assessment year, after the expiry of 48 months from the end of the relevant assessment year. तो जिस साल मैंने इस ऑप्शन को एक्सरसाइज किया, जिस साल मैंने कहा कि हाँ लाओ मैं सौ रुपए में खरीदता हूँ, नॉर्मली क्या होता है उसी साल मुझे टैक्स देना पड़ता है, नॉर्मली मुझे उसी साल टैक्स देना पड़ता है। लेकिन अभी एलिजिबल स्टार्टअप में हूँ तो फिर क्या होगा, प्रीवियस ईयर 22-23 में सपोज मैंने कहा, तो प्रीवियस ईयर 22-23 के लिए असेसमेंट ईयर कौन सा होगा, 23-24, तो यानी थर्टी फर्स्ट मार्च 2024, उसके भी चार साल के बाद, तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2028 के 14 दिन के अंदर अंदर मुझे टैक्स पे करना होगा। देखो If the shares are allotted by a startup under section 80 IAC, the tax or interest on such income shall be payable. Income तो वही आएगी ना मेरी, तो ऑप्शन में एक्सरसाइज करूंगा तभी इनकम आएगी, ये इनकम आई मेरी। इस इनकम पर मुझे टैक्स कब पे करना होगा? इस इनकम पर मुझे टैक्स पे करना होगा विद इन 14 डेज। ये 14 दिन कहां से काउंट किए जाएंगे? ये 14 दिन काउंट किए जाएंगे after the expiry of 48 months from the end of the relevant assessment year. तो जिस साल मैंने इस ऑप्शन को एक्सरसाइज किया उस साल का रेलेवेंट असेसमेंट ईयर, 22-23 में एक्सरसाइज किया ऑप्शन, उस साइज का उस, अ, साल का रेलेवेंट असेसमेंट ईयर कौन सा होगा? 23-24। 23-24 कहां खत्म हो रहा है? 31 मार्च 2024 को, उसके 48 महीने बाद यानी 31 मार्च 2028, उसके 14 दिन के अंदर अंदर यानी 14 अप्रैल 2028 के अंदर अंदर मेरे को टैक्स पे करना होगा। ठीक, या from the date of sale of such specified security और spread equity share by the assessee. ठीक है, अभी मैंने खरीदा है, अभी मैंने ऑप्शन को एक्सरसाइज किया है, अभी मुझे तुरंत टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर मैं कल को इन शेयर्स को बेच देता हूं तो बेचने के 14 दिन के अंदर अंदर मुझे टैक्स पे करना पड़ेगा इस वाले अमाउंट। ठीक है, बेचने के 14 दिन के अंदर अंदर मुझे इस वाले अमाउंट पर टैक्स पे करना पड़ेगा। इधर देखो, From the date of the assessee ceasing to be the employee of the employer who allotted or transferred to him such specified equity or specified equity shares. मतलब मेरे को आ गया, मैंने एक्सरसाइज कर लिया ये ऑप्शन, ठीक है, अब इस ऑप्शन को एक्सरसाइज करने के बाद अगर मैं उस ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ देता हूं तो जिस दिन मैं ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ता हूं उसके 14 दिन के अंदर अंदर मुझे इस पर टैक्स पे करना पड़ेगा, राइट। आई होप ये वाली बातें आपको क्लियर हो चुकी हैं। सबसे पहली बात तो एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान्स पे टैक्सेबिलिटी आती कैसे है? तो जब अलॉटमेंट हुआ तब कोई टैक्सेबिलिटी नहीं आई क्योंकि तब वैल्यू तो आई नहीं हाथ में। जब एक्सरसाइज करेंगे तब टैक्सेबिलिटी अराइज होगी नॉर्मल केसेस में। लेकिन अगर कोई एलिजिबल स्टार्टअप है, ये एलिजिबल स्टार्टअप क्या होता है, अभी इंटरमीडिएट के लिए आपको सिर्फ इसका नाम याद रखना है क्योंकि 80 IAC वाले जो सेक्शन है वो आपका CA फाइनल में, राइट। तो अगर कोई एलिजिबल स्टार्टअप है, एलिजिबल स्टार्टअप में मैंने एक्सरसाइज कर लिया ये ऑप्शन, मेरे पास इनकम आ गई पर मुझे टैक्स देने की जरूरत नहीं है। मुझे टैक्स कब देना होगा? 3 दिनों को देखेंगे, इन तीनों में से जो भी सबसे पहले आएगा उसके 14 दिन के अंदर अंदर मेरे को टैक्स देना होगा। पहला क्या, <clears throat> जिस साल मैंने ये ऑप्शन एक्सरसाइज किया उस साल के असेसमेंट ईयर से 4 साल के अंदर, 4 साल, ठीक है, तो चौदह, तो थर्टी फर्स्ट मार्च 28 आता है, तो फोर्टीन अप्रैल 28, राइट। दूसरा, अगर मैं इन शेयर्स को कभी बेच देता हूं तो बेचने के 14 दिन के अंदर अंदर, या अगर मैं उस ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ देता हूं तो ऑर्गेनाइजेशन छोड़ने के 14 दिन के अंदर अंदर मुझे ये पे करना पड़ जाएगा इस वाली इनकम पर टैक्स। ठीक, आओ, Thus, tax burden on such employees getting ESOPs has been reduced by deferring the payment of tax by 5 years or till they leave the company or when they sell their shares, whichever is earliest. 5 साल कैसे आ गया? क्योंकि जिस साल 22-23 में मिला ना आपको, तो एक पूरा साल रेलेवेंट असेसमेंट ईयर भी तो हुआ, बाईस तेईस में मिला, ठीक है, सपोज मेरे को आज मिल गया ट्वेंटी सेवेंथ जनवरी 2023 को मिला, तो फाइनेंशियल ईयर twenty two, twenty two twenty three में मिला। अब इसका या थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 को खत्म हुआ ना, कायदे से तो मेरे को थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 में ही पे करना चाहिए था, इसी साल पे करना चाहिए था, बट इसका असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस छूट गया, फिर तेईस चौबीस के बाद चार और साल, तो टोटल पांच साल का, अ, डेफरमेंट हो गया, टोटल पांच साल का डेफरमेंट हो गया। तो देखो अब फेयर मार्केट वैल्यू कैसे कैलकुलेट की जाएगी, यहां पर ये जो फेयर मार्केट वैल्यू है, फेयर मार्केट वैल्यू किस तरह से कैलकुलेट की जाएगी, आओ देखते हैं। अगर शेयर्स लिस्टेड है, if the shares of the company are listed on the date of exercising the option, जिस दिन मैंने कहा कि हाँ मुझे शेयर्स चाहिए उस दिन अगर शेयर्स लिस्टेड है तो क्या होगा, on only one recognized stock exchange and shares are traded on the on that date on that exchange. अगर शेयर सिर्फ एक ही एक्सचेंज पर लिस्टेड है, जैसे इंडिया में दो मेजर एक्सचेंजेस कौन से हैं, national stock exchange, Bombay stock exchange. कुछ कंपनीज हो सकता है सिर्फ बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड हो, कुछ कंपनीज हो सकता है सिर्फ नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड हो, और कई सारी कंपनीज है जो दोनों स्टॉक एक्सचेंजेस पर लिस्टेड है, ठीक है। तो अगर जिस कंपनी के मेरे को एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान्स मिले उस कंपनी के शेयर्स अगर सिर्फ एक ही स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड है तो क्या होगा, opening price on that date on the stock exchange plus corresponding closing price divided by two, इस तरह से फेयर मार्केट वैल्यू आएगी, राइट। अगर on only one recognised stock exchange and the shares are not traded on that date, ठीक है, एक स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है लेकिन ट्रेडिंग नहीं हुई उस दिन, जिस दिन मैंने ऑप्शन एक्सरसाइज किया उस दिन ट्रेडिंग नहीं हुई, तो फिर closing price of the share on that recognized stock exchange on an immediately preceding date closest to the date of exercising option. अब यहां पर एवरेज नहीं है, यहां पर जो भी लास्ट, जो भी लेटेस्ट ट्रेडिंग डे रहा होगा उसका क्लोजिंग प्राइस लेंगे, वो फेयर मार्केट वैल्यू, ठीक है। अगर ट्रेडिंग उसी दिन हुई है तो average price, price opening plus closing divided by two, लेकिन अगर ट्रेडिंग नहीं हुई है तो लेटेस्ट डे जो भी देखेंगे, लास्ट कब ट्रेडिंग हुई थी उस दिन का closing price, fair market value. अगर मोर देन वन और अगर more than one recognised stock exchanges में है and shares are traded on that date on any of the exchanges, NSE BSE दोनों पर लिस्टेड है और दोनों पर ट्रेडिंग हुई है on the date of exercising the option, तो फिर एफएमवी कैसे निकली जाएगी, opening price on that date on the stock exchange which records the highest volume of trading in the shares, highest volume of trading, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ ट्रेडिंग का मतलब हुआ कि एक ही कंपनी दो अलग-अलग दुकानों पर है, दो अलग-अलग स्टॉक एक्सचेंजेस पर है, ठीक है। एक स्टॉक एक्सचेंज में 5000 शेयर्स का खरीद बेच हुआ, दूसरे स्टॉक एक्सचेंज में 10000 शेयर्स का खरीद बेच हुआ, तो ज्यादा वॉल्यूम किसकी आई, 10000 शेयर्स वाले की वॉल्यूम आई, तो 10000 वाले का ओपनिंग और क्लोजिंग डिवाइडेड बाय 2, ठीक है सर, 10000 वाले का opening, uh, plus closing divided by 2। On more than one recognized stock exchanges but shares are not traded on the date of any of the exchanges, तो फिर closing price of the share on any of the recognized stock exchange which records the highest volume of trading in such share as on the immediately preceding date closest to the date of exercising the option. अगर दो स्टॉक एक्सचेंजेस हैं लेकिन ट्रेडिंग नहीं हुई है तो फिर लेटेस्ट ट्रेडिंग दोनों में से किस भी स्टॉक एक्सचेंज पे हुई जिसकी वॉल्यूम सबसे ज्यादा रिकॉर्ड की है उसकी आपकी, अ, फेयर मार्केट वैल्यू निकल कर आएगी। अगर ये तो हो गया लिस्टेड शेयर्स के बारे में। अगर अनलिस्टेड इक्विटी शेयर है तो फिर क्या होगा? If the shares are uh, if the shares of the company are not listed on any of the recognized stock exchange on the date of the exercising such option, तो FMV कैसे निकलेगी? Such value of the share in a company as determined by category 1 merchant banker registered with the SEBI on specified date. तो ये जो मर्चेंट बैंकर्स होते हैं ये आपकी कंपनी की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो merchant banker, category 1 merchant banker, इनको सेबी के साथ रजिस्टर होना होता है, राइट। तो जब ये रजिस्टर होते हैं और आपकी कंपनी की वैल्यू निकालते हैं तो उसके हिसाब से फेयर मार्केट वैल्यू कैलकुलेट की जाएगी। तो सपोज कंपनी की वैल्यू किसी एक मर्चेंट बैंकर ने निकाली हजार करोड़ की और कंपनी के पास टोटल शेयर्स कितने, सपोज एक हजार शेयर्स है, तो हजार करोड़ डिवाइडेड बाई हजार या एक करोड़ शेयर्स है तो हजार करोड़ डिवाइडेड बाई एक करोड़, हजार रुपए पर शेयर वैल्यू आपकी निकल कर आती है। That will be considered to be the fair market value. Specified security not being an equity share, अगर इक्विटी शेयर नहीं है तो फिर क्या होगा, such value as determined by a merchant banker on the specified date, ठीक है। उसके बाद इधर देखो, closing price of a share on a recognized stock exchange on a date means the price of the last settlement of such date on such stock exchange. However, where the stock exchange quotes both buy and sell prices, the sell price shall be the closing price. ठीक है, कई सारे स्टॉक एक्सचेंजेस बाय सेल दोनों करते हैं ना, तो हाईएस्ट बिड प्राइस क्या था, हाईएस्ट आस्क प्राइस क्या था, तो हम सेल प्राइस को क्लोजिंग प्राइस मानेंगे। Opening price of a share on a recognized stock exchange on a date means the price of the first settlement on such date on such stock exchange. However, where the stock exchange quotes both buy and sell prices, the sell price shall be the opening price. तो opening price कौन सा माना जाएगा? Sell price माना जाएगा। Specified date का क्या मतलब होता है? Date on which the option is exercised or any date earlier than the date of exercising the option, provided such date is not more than 180 days earlier than the date of exercising the option. ठीक है, तो जिस दिन आपने ऑप्शन को एक्सरसाइज किया, या तो वो या तो उससे पहले वाली डेट, पर छह महीने से पहले की डेट नहीं होनी चाहिए, 180 डेज से पहले की डेट नहीं होनी। एक घंटा छत्तीस मिनट हो चुका है। इससे रिलेटेड ये जो क्वेश्चन है इसको आप एक बार अपने आप से ट्राई करिएगा, ठीक है। बाकी कल जब हम लोग मिलेंगे तो कल मैं इसी वाले क्वेश्चन से स्टार्ट करूंगा। आज की क्लास काफी इंटरेस्टिंग रही, बड़ा मजा आया। कहां परक्विजिट से स्टार्ट किया, कैसे कैसे खत्म किया, बहुत तगड़ा चल रहा है अपना ये income from salaries, बड़ा मजा आ रहा है, ठीक है। तो आप लोग इसको रिवाइज करेगा। बाकी मैं आपको बता देता हूं, अनअकैडमी प्लस का Subscription लेने के लिए आपको अनअकैडमी की वेबसाइट पर जाना होगा। आजकल थर्टी परसेंट वाला ऑफ भी चल रहा है, ठीक है। तो आप अनअकैडमी की वेबसाइट पर आओगे, आप अनअकैडमी की वेबसाइट पर आओगे, अनअकैडमी की वेबसाइट पर आने के बाद आप यहां पर स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करोगे। स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करने के बाद आप यहां पर ca पर क्लिक करोगे। ca पर क्लिक करने के बाद आप यहां CA Intermediate पर क्लिक करोगे। इंटरमीडिएट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहां पर ऑप्शंस आ जाएंगे। आप Subscription प्लान पर आओगे। रिपब्लिक डे ऑफ चल रहा है, थर्टी परसेंट का आपको ऑफ मिलेगा। दस परसेंट से प्राइस स्लैश डाउन है, मेरा कोड यूज करने पर आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो टोटल थर्टी परसेंट का डिस्काउंट आपका यहां पर चल रहा है, ठीक है। तो खुल जा भाई, ये आ गया। तो अभी आप यहां पर जब मेरा कोड एंटर करोगे NISH10 और अप्लाई कर दोगे तो 30% का डिस्काउंट आप लोगों को मिल जाएगा। 10% से स्लैश डाउन है और 20% का आपको एडिशनल डिस्काउंट मिल गया है। वीडियो को प्लीज लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आपको session कैसा लगा। Thank you so much, I will see you guys tomorrow, take care, bye bye.